तो इंटीग्रेशन हम लोगों का चल रहा था, क्वेश्चन नंबर 80 तक हम लोगों ने रात में सॉल्व किया था, ठीक है, 80 तक सॉल्व किया था। चलो 81 से स्टार्ट करते हैं। चलो इसको बनाओ, देखो किस किस से बन रहा है, जल्दी से बनाओ, जल्दी से बनाओ। हाँ, ऑब्जेक्टिव आज शाम से होगा, ऑब्जेक्टिव आज शाम से होगा, ऑब्जेक्टिव की क्लास आज शाम से होगी, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव की क्लास शाम से रेडी रहना है। ऑलरेडी खत्म हो गया हम लोगों का ना। अभी हम लोगों का जो है ना शॉर्ट, देखो लॉन्ग पहले ही करा दिए, शॉर्ट आज खत्म हो जाएगा। अभी आज शाम से लॉन्ग ऑब्जेक्टिव स्टार्ट होगा, तो आज शाम में ऑब्जेक्टिव, कल दिन में ऑब्जेक्टिव, कल शाम में ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव खत्म हो जाएगा। और उसके बाद जो है जो मंडे को है हमारा, मंडे को हमारा जो है ना एक फॉर्मूला का सेशन होगा, फॉर्मूला का, और फॉर्मूला का सेशन होगा। और हम चाहते हैं कि 31 के शाम से आप लोगों को ज्यादा नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो 31 के शाम को एक बार लाइव आएंगे, सिर्फ आप लोगों को बताने के लिए कि एग्जाम दिया कैसे जाना है, कैसे रिलैक्स रहना है, कैसे टेंशन फ्री होना है। तो बिल्कुल आप लोग ना अभी तो पढ़ो, 31 के शाम से फिर पढ़ना नहीं है, ठीक है, एकदम रिलैक्स मूड में रहना है। जितना पढ़ना है 30 के पूरा रात पढ़ सकते हो, 31 का दिन पूरा पढ़ सकते हो। 31 के रात में आराम से 8 बजे जो है ना, 8 बजे 9 बजे जो है आराम से जो है खाना पीना खा लो। उसके बाद एक क्लास के लिए आएंगे हम रात में, थोड़ा देर के लिए हम लोग बातचीत करेंगे, पढ़ेंगे नहीं, बस थोड़ा बातचीत करेंगे कि अगले दिन क्लास कैसे करना है, क्योंकि जो पढ़ना है 31 के दिन तक ही पढ़ना है, 31 के रात को बिल्कुल मत पढ़ना है ना। और एक होता है ना रात में बहुत ज्यादा 31 के रात में पढ़ते जा रहे पढ़ते जाते आदमी थक जाता है, जब थक जाओगे तो फिर अगले दिन एग्जाम अच्छी नहीं जाएगी, ठीक है। तो 31 के रात में नहीं पढ़ना है। चलो बच्चों इसको बनाओ फटाक से, तो हम लोग 31 के दिन तक सारा कहानी खत्म कर लेंगे, ठीक है। 31 के रात को फ्री रहोगे आप लोग, एकदम जाके सुबह एग्जाम देना है। रिलेशन फंक्शन नहीं पढ़ना है बच्चों, रिलेशन फंक्शन पर फोकस नहीं करना है ना, रिलेशन फंक्शन नहीं पढ़ना है, छोड़ दो रिलेशन फंक्शन, ठीक है, रिलेशन फंक्शन छोड़ दो। बाद बाकी जितना पढ़ाया है ये 6 चैप्टर, 8 चैप्टर सबसे पढ़ाए सारा, 6 चैप्टर ही काफी है तुम्हारे लिए, उसी से 100 आ जाएगा, 2 एक्स्ट्रा पढ़ाए हैं, ठीक है, इसी को तैयारी करो। चलो ठीक है, tan cube x dx इसका इंटीग्रेशन करना है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सॉल्यूशन I equal to क्या है हमारे पास, tan cube x dx। तो इसको दो हिस्सों में बांट लेते हैं हम लोग, क्या करते हैं इसको लिख लेते हैं tan x into tan square x, tan x into tan square x।
tan square x dx, ऐसा कर लेते हैं, ठीक है। तो i equals to tan x तो ठीक है, और tan square x को लिखते हैं, ये tan x ठीक है, sec square x minus 1 और साथ में dx, तो ये दो हिस्सों में बढ़ जाएगी। तो i equals to क्या आ गया तुम्हारा, tan x sec square x और माइनस tan x और हो गया dx, ऐसा आ गया। तो ये दो हिस्सों में दो अलग अलग इंटीग्रेशन हो जाएगा इसका। तो एक इंटीग्रेशन हो जाएगा ऐसा, integration tan x sec square x dx minus integration tan x dx, tan x dx, ठीक है, tan x dx। तो इसको दो हिस्सों में ले लो, इसको sec x को एक बार t मान लो, पुट कर लो, tan x equal to t, tan x को t मान लो, sec square आ जाएगा तुम्हारा, tan x equal to t ले लो, तो this implies sec square x dx जो है वो dt हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, dt हो जाएगा। तो देयरफॉर I equal to क्या आ रहा है हमारा, यहां से tan को हम लोग t लिए हैं तो t dt, ठीक है, t dt और माइनस ये जो तुम्हारा tan square है, tan x है, tan x का इंटीग्रेशन क्या होता है, log sec x, तो ये log sec x हो गया तुम्हारे पास और plus c, log sec x plus c। या मॉडुलस देने की जरूरत नहीं है, ऐसे ही log sec x दे दो, या मॉड भी दे सकते हो, sec का वैल्यू निगेटिव भी आता है, दे दो मॉड, कोई बात नहीं। तो I equal to क्या है तुम्हारे पास, t, तो ये आ गया तुम्हारा t square by 2, t square by 2 minus log sec x और प्लस कांस्टेंट ले लिए c। अभी तो एक इंटीग्रेशन था तो छोड़ देते हैं यहाँ कांस्टेंट, सबका मिला के कांस्टेंट ले लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ से I equal to कितना आ गया हमारा 1/2, ये 2 है और t square, t किसको माने थे, 10 को, तो tan square x minus log sec x और प्लस c, ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है बच्चों, ये हमारा 81 था, ये 81 था, 1/2 बिल्कुल tan square x, ठीक है बच्चों, एकदम सही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अच्छा ये क्वेश्चन जो है ना एक्चुअली में शॉर्ट क्वेश्चन है, और लेकिन 2 या 3 बार जो है ना इसको लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा गया, ठीक है। ये है शॉर्ट क्वेश्चन, लेकिन इसको ना 2-3 बार जो है बिहार बोर्ड वाला लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा, तो पता नहीं ये क्वेश्चन और 3 बार आ चुका है, ऐसा नहीं कि एक आध बार पूछा हो, तो ये लॉन्ग में पूछा है 3 बार, तो ये एक्चुअली शॉर्ट क्वेश्चन है, देख लेते हैं तुरंत बन जाएगी, और जिसमें भी आए शॉर्ट में लॉन्ग में वो बना देना है। तो एक्चुअली ना बिहार बोर्ड में ये समझ में नहीं आता है कि किसको शॉर्ट में देगा किसको लॉन्ग में देगा। सिंपली बात है, आप लोग बना के जाओ, जो जहां मिल जाए वहां बना देना, ठीक है। तो देख लो इसको ना एक्चुअली लॉन्ग में दिया था, वो भी जिस समय 7 मार्क्स का लॉन्ग आता था उस समय 7 मार्क्स का ये क्वेश्चन था, ठीक है। 5 मार्क्स का लॉन्ग आने लगा तो फिर 5 मार्क्स में भी ये आया, 5 मार्क्स में 2 बार आया ये, 7 मार्क्स में एक बार आया ये, तो ये एक्चुअली लॉन्ग शॉर्ट सब है, जिसको जो मान लो, हम शॉर्ट में इसको रखें, आप लॉन्ग में भी इसको आएगा तो देख लेना लॉन्ग में भी। तो सॉल्यूशन I equal to इसको क्या करते हैं, 0 से pi by 2 root under cos x by, यहाँ पर रूट अंडर, ये एक ही के नीचे रूट है ना, दोनों के नीचे नहीं है, एक के नीचे रूट है, यहाँ भी एक के नीचे रूट है, यहाँ है तुम्हारा root sine x plus root cos x, ऐसा है, ठीक है, रूट कॉस एक्स ये dx है ना। तो अब देखो ध्यान से कि 0 से pi by 2 cos x ये आ गया, हमको पता है ये वाला फॉर्मूला तो सबको पता ही होगा, ये प्रॉपर्टी सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है इंडेफिनिट इंटीग्रल का। 0 से a f x d x जो होता है हमारा, वो होता है 0 से a f a minus x d x। तो इसी का इस्तेमाल करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा आगे, तो हमारा आगे आ जाएगा, इसको इक्वेशन 1 मान लो, है ना, और यहां से कर लो this implies I2, तो 0 से पाई बाई 2, ठीक है, रूट अंडर यहां देखो cos pi by 2 minus x, तो cos pi by 2 minus x, तो ये आ रहा है तुम्हारा pi by 2 minus x, तो ये अपने आप हो जाएगा sin x, नीचे कर लो root sine pi by 2 minus x, ठीक है, और प्लस कर लो रूट कॉस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत बार पूछा है, तो इसको आराम से एकदम अच्छे से बना लो तुम लोग कि cos pi by 2 minus x, pi by 2 minus x ये रहा dx। तो अभी देखो क्या आ रहा है तुम्हारे पास, ये जो आई आ गया तुम्हारे पास, अब आई आ गया cos pi by 2 minus x sine x, तो रूट के अंदर में ऊपर में भी आ रहा है अभी हमारा sin x, अभी यहाँ नीचे sin pi by 2 minus x, ये रूट के अंदर में आ गया cos x, ये रूट के अंदर में आ गया cos x, और प्लस ये cos pi by 2 minus x, ये आ गया हमारा sin x, ठीक है, और इसको ले लेते हैं नंबर 2। अब इक्वेशन 1 प्लस 2 एक दोनों दूसरे को जोड़ लो, और ऑब्वियसली dx यहाँ पर है, तो अब इस दोनों को जोड़ेंगे तो यहाँ पर आई, यहाँ पर आई, आई आई तो हो गया हमारा 2i। और अब देखो ध्यान से, जब जोड़ेंगे तो इसमें के भी नीचे root under sine x plus cos x है, यहाँ भी root under sine x plus cos x है, तो दोनों के नीचे root under sine x plus cos x है, ठीक है। तो अब नीचे तो सेम है, तो यहां तो वही आ जाएगा root under sine x plus root under cos x, और जब नीचे बेस सेम होता है तो ऊपर वाला बस जोड़ दो, तो ऊपर यहाँ cos है यहाँ साइन है, तो यहाँ भी हो गया root under cos x plus root under sine x, ठीक है, ये है हमारा dx, और ये कट के कितना आ गया 1 आ गया। तो यहां से चल रहा है हमारा i equal to, और 0 से पाई बाई 2 भी है ना, 0 से पाई बाई 2 है, 0 से पाई बाई 2 चल रहा है हमारा ये सब, तो यहां से क्या हो जाएगा तुम्हारा 2i equals to dx का इंटीग्रेशन होता है x, और कहां से 0 से पाई बाई 2, तो आ गया तुम्हारा यहां से 2i equals to pi by 2 minus 0 है ना, तो 0 छोड़ देते हैं, तो i equals to कितना आ गया, अच्छा पाई बाई 2 माइनस 0 कर ही लो, i equals to कितना आ गया पाई बाई 4, i equals to कितना आ गया पाई बाई 4। ये हमारा आंसर है, ठीक है, ये हमारा आंसर है, नोट कर लो जल्दी से इसको, पाई बाई 4, बिल्कुल बिल्कुल पाई बाई 4 आंसर है, बिल्कुल है ना। शिवम सिंह पाई बाई 4, बिल्कुल पाई बाई 4 आंसर है। चलो है ना, एक्चुअली जो है ये बोल रहे कितना क्वेश्चन है, तो 100 का टारगेट रखे थे लेकिन वो बढ़ते बढ़ते 120 पहुंच गया, तो अभी हम लोग कितना पर है 82 पर, 120 पर जाना है अभी हम लोगों को आज, ठीक है। तो अभी आज 120 पर जाना है हम लोगों को। फिर शाम से जो है ना ऑब्जेक्टिव करीब 200 से ज्यादा 300 के आसपास होगा, 3 शिफ्ट समझ लो ना, एक एक 100 ऑब्जेक्टिव का 3 शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। 100 ऑब्जेक्टिव 100 ऑब्जेक्टिव का 3 क्लास 100 100 ऑब्जेक्टिव का हो जाएगा, तो 300 ऑब्जेक्टिव रख लो लगभग, ठीक है, उतना में काम बन जाएगा। चलो 200 से 300 ऑब्जेक्टिव के बीच में होगा, है ना। हम लोग 8 ही चैप्टर से करने वाले हैं, जो 8 चैप्टर से जो है क्वेश्चन, 8 ही चैप्टर से हम लोग ना 13 का तैयारी कर ही नहीं रहे हैं, हम लोग 8 ही चैप्टर का तैयारी कर रहे हैं। 8 ही चैप्टर में से जो क्वेश्चन आ सकता है बस 8 ही कर रहे हैं, 13 नहीं कर रहे हैं, है ना। अब जैसे देखो, जब हम लोगों ने 8 चैप्टर लिया तो 120 आ रहा है, अगर वही हम 13 कर देते तो ये क्वेश्चन 250 हो जाता। तब 120 करना ज्यादा आसान है 250 से, और इसी में जब काम हो रहा है हमारा तो हम क्यों 120 के जगह 250 करने के लिए जाएं, ठीक है। तो इसीलिए ध्यान रखना इसको। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, इसको नोट कर लिया होगा आप लोगों ने। हाँ, ये इंटीग्रेट करना है, जल्दी से करो बच्चों इंटीग्रेट, जल्दी इंटीग्रेट करो। सर आपका भागलपुर में कोचिंग कहाँ है? देखो दो एरिया है भागलपुर में, एक है उर्दू बाजार एरिया और एक है खंजरपुर एरिया, दोनों ही जगह मेरा कोचिंग है, है ना, उर्दू बाजार में भी और खंजरपुर में भी। चलो, Mastering Maths Classes जिस नाम से चैनल है, यही क्लास का भी नाम है मेरा। चलो देखो इंटीग्रेट करना है तो चलो इसको इंटीग्रेट करते हैं जल्दी से।
I equal to dx by 1 plus sine x है, तो क्या करते हैं इसको हम लोग 1 माइनस साइन एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो I equal to कितना आ रहा है हमारा 1 by 1 plus sine x into 1 minus sine x by 1 minus sine x, साथ में हो गया dx। ठीक है, तो यहां से क्या आ रहा है तुम्हारा, आप देखो I equal to नीचे में a plus b a minus b, a square minus b square, 1 का स्क्वायर 1 और साइन स्क्वायर x, और यहाँ क्या है तुम्हारा 1 माइनस साइन x और ये साथ में है dx। तो देखो भाई नीचे क्या आ गया I equal to, ऊपर तो 1 माइनस साइन x है और नीचे 1 माइनस साइन स्क्वायर x क्या है तुम्हारा cos square x है, cos square x है और साथ में क्या है तुम्हारा dx है, cos square x है और साथ में क्या है तुम्हारा dx है। ठीक है, अब देखो थोड़ा ध्यान से कि this implies I equal to, यहां से क्या ये cos को एक बार 1 के नीचे ले लो तो 1 बाई cos square x हो रहा है, 1 बाई cos square x हो रहा है और माइनस साइन के नीचे एक बार cos ले लो तो sine x by cos square x हो रहा है। ठीक है, और ये पूरा dx हो गया। तो अब देखो क्या आ रहा है तुम्हारा, ये cos है भाई, क्यों मिट रहे हो, तो यहां से अब देखो क्या आ रहा है तुम्हारा I equal to 1 by cos कितना हो जाता है sec square x, ये हो गया हमारा sec square x minus sine, यहाँ नीचे में दो बार cos है, cos square का मतलब cos into cos, दो बार cos, एक बार साइन बाय cos ले लो तो आ जाएगा tan x, और एक बार cos है नीचे ऊपर जाके क्या बन जाएगा ये sec x, और ये पूरा कितना हो गया हमारा dx, ये पूरा क्या हो गया हमारा dx। ठीक है, तो अभी देखो यहां से I equal to sec x का इंटीग्रेशन क्या होता है tan x, tan x minus sec x tan x का इंटीग्रेशन क्या होता है sec x और प्लस c, ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है, ये हमारा आंसर हो गया। तो कर लो नोट जल्दी से, कर लो नोट जल्दी से, tan x minus sec x plus c, बहुत अच्छा, एकदम बिल्कुल सही आंसर आया मनीष, है ना, एकदम सही है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग अब 84, इसको बनाओ जल्दी से, 84 e to the power x x square into e to the power x cube, जल्दी से बनाओ। ऑब्जेक्टिव में भी ये क्वेश्चन आया था, है ना, ऑब्जेक्टिव में भी आया था, 2 मार्क्स में भी आया, तो बनाओ। तो हम लोग बहुत सारा क्वेश्चन बार बार रिपीट भी कर लिए हैं, है ना, तो इससे क्या हो गया कि प्रैक्टिस होते जा रही है, और अच्छा प्रैक्टिस करो, बस कहानी खत्म है। ठीक है, बनाओ इसको जल्दी से, जरा सा मेरा कैमरा में कुछ, चलो अब ठीक है शायद, चलो आगे बढ़ते हैं। तो चलो देखो ये क्या है तुम्हारे पास सॉल्यूशन, I equal to क्या है तुम्हारे पास x square e to the power x cube dx। तो क्या करना है यहाँ पर, x square put कर लो, x cube को t put कर लो, x cube equal to t, x cube को हम लोग क्या करते हैं t put कर लेते हैं, ठीक है, x cube को क्या करते हैं t put कर लेते हैं। तो क्या आ जाएगा तुम्हारा 3x square dx जो है तुम्हारा वो dt आ जाएगा, और 3 को उधर लेके चलो तो x square dx जो है हमारे पास वो 1/3 dt है, 1/3 dt है। तो देयरफॉर I equal to क्या आ रहा है तुम्हारा x square, देखो e to the power x cube को क्या बोलेंगे t बोलेंगे, और x square dx को क्या बोलेंगे 1/3 dt बोलेंगे, ठीक है, 1/3 dt बोलेंगे। और अब देखो क्या आ रहा है यहां से, तो this implies I equal to 1/3, तो बाहर ले लेते हैं integration e to the power t dt, और e to the power t का integration e to the power t ही होता है। तो I equal to कितना आ गया तुम्हारा 1/3 e to the power t plus constant c, या k कुछ भी ले सकते हो। तो 1/3 e to the power t, t क्या है हमारा x cube है, x cube plus c, ये हमारा आंसर है, ठीक है। नोट कर लो जिसका नहीं हुआ है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, बनाओ इसको। चलो बन गया बच्चों, थोड़ा सा एडजस्टमेंट लगता है, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, ठीक था पहले ही। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 1 by x log x, 1 by x log x, तो चलो इसको सॉल्व करते हैं। आई क्या है हमारे पास 2 से 3 है, 2 से 3 है, 1 by x log x dx। तो क्या करना है अपने को यहाँ पर, log x को t मान लो, log x को क्या करो t मान लो, ठीक है बच्चों। चलो अब जैसा है आज रहने दो ऐसे ही, ठीक है, टाइम वेस्ट नहीं होगा। चलो भाई ठीक है, टाइम वेस्ट नहीं होगा, चलो करते इसको जल्दी से। तो देखो, तो यहां पर क्या कर लेते हैं, पुट कर लेते हैं log x equals to t, log x equals to t put करते हैं, log x equals to t put कर रहे हैं, ठीक है, log x equals to क्या पुट कर रहे हैं, t put कर रहे हैं, और log x t आ गया हमारा। तो इसका अगर हम लोग डिफरेंशिएशन करेंगे तो 1 by x dx, 1 by x dx जो है वो dt आ गया, 1 बाई x dx जो है वो हमारा क्या आ गया, dt आ गया, ठीक है। अच्छा अब समझो, यहां पर ध्यान दो, कि व्हेन जब हमारा क्या रहा होगा, x जो है वो 2 रहा होगा तो t जो है वो log 2 रहा होगा, ठीक है। और जब x जो है वो 3 रहा होगा तो t जो हमारा है यहाँ पर 3 डाल दो तो t का वैल्यू log 3 रहा होगा। तो इस तरह से अब हमारे पास जो i है, अब हमारे पास जो i है उसका जो लोअर लिमिट है वो है log 2, लोअर लिमिट है log 2 और अपर लिमिट है log 3, ठीक है। और ये क्या है तुम्हारा 1 बाय x dx, तो वो तो dt, 1 by x dx dt हो जाएगा। तो यहाँ 1 बाय log x को लिखते हैं t और ये आ गया dt। तो dt by t तो log t होता है, तो log t integration log t हो गया। और कहां से कहां, log 2 से लेके log 3 तक। तो हमारे पास जो आ गया t के जगह अब हम लोग क्या रखेंगे, log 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 3 log log 3 minus log log 2, ये आ गया log log 2, ये आ गया है ना। तो यहां से क्या होता है log m minus log n, तो log m by n हो गया। log m by n कहने का मतलब log 3 by log 2 हो गया, ऐसा आ गया। और इसी को हम लोग क्या लिखते हैं, log m by n का फॉर्मूला होता है log m base n 3 base 2। ये रहा हमारा आंसर। करो नोट जल्दी से, करो नोट जल्दी से, ठीक है। ऐसा हो जाएगा, log यहां पर पूरा है log, ठीक है, तो log m by n आ जाएगा, log 3 base 2 होगा, log 3 base 2 होगा, ठीक है, log 3 base 2 होगा। करो, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ये नेक्स्ट क्वेश्चन करो, क्या हमारा इवैल्यूएट पाई बाय 6 से pi by 3 dx by 1 plus root 10x, dx by 1 plus 1 plus root 10x। बनाओ इसको जल्दी से, एक बार इसको जल्दी से बनाओ। नेटवर्क स्लो चल रहा है, log 3 base 2 है भाई, ये log 3 by log 2 है, इसको लिखते हैं log 3 base 2, ये है 3 बेस 2, ठीक है, 3 बेस 2। x कहाँ गया, ये देखो 1 बाय x dx जो है वो तो dt बन गया, ये जो 1 बाय x dx था हमारा यहाँ पर, ये 1 बाय x dx वो तो क्या बन गया, dt बन गया ना, और 1 ऊपर 1, और ये जो log x है इसको हमने t माना, तो 1 बाय t और 1 बाय x dx ये बन गया dt। 1 bye t का इंटीग्रेशन होता है log t, lower limit log 2, upper limit log 3। तो यहाँ पर log t के जगह log 3 minus log 2, तो यहाँ क्या हो जाएगा log m minus log n, log m by n। तो ये log ये फॉर्मूला होता है log m by n equals to log m base n, ऐसा होता है, ठीक है। इसको इस तरह से हम लोग लिखे। चलो नेक्स्ट वाला करो, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से करके बताओ किसका किसका बन रहा है, जल्दी से करके बताओ, जल्दी से करके बताओ किसका किसका बन रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखो क्या है तुम्हारा 1 प्लस √10x है, और कहां से कहां लिमिट है, पाई बाय 6 से पाई बाय 3, पाई बाय 6 से कहां लिमिट है, पाई बाय 3 लिमिट है, ठीक है, पाई बाय 6 से पाई बाय 3 लिमिट है। चलो बन गया, बहुत अच्छा। तो चलो देखो यहाँ पर हमारे पास जो है इसको आई मानते हैं, पहले सॉल्यूशन इसको क्या करते हैं, आई मानते हैं। I equals to pi by 6 से लेकर pi by 3, I equals to pi by 6 से लेकर पाई बाय 3, और क्या है तुम्हारा dx by 1 plus root under 10x, 1 plus root under 10x। तो अभी क्या कर लो, यहाँ पर हम लोगों को पता है एक फॉर्मूला जो हम लोग पढ़े हैं डेफिनेट इंटीग्रल में, a से b f x d x, ये क्या होता है, a से b f a plus b minus x d x, ठीक है, ये फॉर्मूला होता है, मतलब ये प्रॉपर्टी होता है हम लोग का इनडेफिनेट इंटीग्रल का। तो इसी प्रॉपर्टी पर हम लोग चल रहे हैं, तो इसी प्रॉपर्टी पर चल रहे हैं, तो क्या आ रहा है तुम्हारा पाई बाय 6 से पाई बाय 3, ठीक है, पाई बाय 6 से पाई बाय 3, और देखो ऊपर तो dx ठीक है, नीचे क्या आ जाएगा 1 प्लस रूट अंडर ये जो 10 है, ये जो 10 है तुम्हारा 10, और जोड़ना है इसको a plus B, तो क्या आ जाएगा pi by 6 plus pi by 3 minus x, ठीक है, और dx, ठीक है, माइनस एक्स और dx ऐसा आ गया। तो अब देखो क्या आ रहा है तुम्हारा ध्यान से, तो ये आई जो चल रहा है वो आ रहा है हमारा पाई बाय 6 से लेके पाई बाय 3 और dx by root under 1 plus, ये देखो 10, ये पाई बाय 6 क्या है हमारे पास, pi by 6 plus pi by 3, ये दोनों मिलके 90 डिग्री हो गया, दोनों मिलके कितना आ गया 90, है ना, 30 प्लस 60 90 माइनस एक्स, तो 10 90 माइनस एक्स कॉट एक्स, तो ये आ गया तुम्हारा कॉट एक्स। और हम लोग अब इसको जोड़ लेते हैं, इसको नंबर 2, देखो यहाँ नंबर 1 ये था तुम्हारा, इसको नंबर 1 लेते हैं और इसको नंबर 2 लेते हैं। तो ध्यान दो 1 प्लस 2 we get, हम लोग को क्या प्राप्त हो रहा है, देखो ध्यान से, आई आई कितना आ गया, 2i आ गया, और कहां से चल रहा है, पाई बाई 6 से, पाई बाई 6 से पाई बाई 3 चल रहा है, पाई बाई 6 से पाई बाई 3 चल रहा है। अच्छा अब देखो यहाँ पर, यहाँ क्या है तुम्हारा dx by, यहाँ है तुम्हारा 1 प्लस रूट 10x, ठीक है, और यहाँ क्या है तुम्हारा, अच्छा 1 ही रख लो, dx तो बाहर ले लेंगे, और 1 by 1 plus root cot x, ठीक है, और ये रहा हमारा यहाँ पर dx। तो अब देखो ध्यान से क्या कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर, तो यहाँ पर 2i रहने देते हैं और पाई बाई 6 से हमारा आ गया पाई बाई 3 और 1 बाई, देखो ध्यान से इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, एक्चुअली इसको पहले ही हम लोगों को बदल देना था, कोई बात नहीं है अभी बदल देते हैं। तो 1 है और रूट इसको लिखते हैं root under sine x by root under cos x, और प्लस यहाँ क्या कर सकते हैं रूट अंडर, यहाँ क्या है तुम्हारा 1 प्लस रूट अंडर कॉट को लिख सकते हैं cos x by root under sine x, ऐसा लिख लिए, ठीक है, और साथ में dx चल रहा है, है ना। तो अब देखो हमको एक पेज चाहिए, इतना सा नोट करो जल्दी से, जल्दी से इतना सा नोट करो, आगे के पेज पे जा रहे हैं, जल्दी से नोट करो, आगे के पेज पर जा रहे हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखो तो अब क्या आ रहा है हमारा यहाँ पर, तो this implies, ध्यान देना, this implies क्या आ रहा है यहाँ पर, पाई बाई 6 से पाई बाई 3, पाई बाई 6 से यहाँ 2i, यहाँ 2i है, और पाई बाई 6 से पाई बाई 3, ठीक है, ऐसा ले लिए, पाई बाई 6 से पाई बाई 3 कर लिए। और अभी देखो यहाँ पर देखो, यहाँ एलसीएम लेंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा, root cos x plus root sine x, और कॉस एक्स क्या ऊपर आ जाएगा, तो नीचे आ गया रूट कॉस एक्स, नीचे आ गया root cos x plus root sine x, ठीक है, और ये नीचे जो था ये रूट कॉस एक्स यहाँ नीचे वो ऊपर आ गया, ऊपर आ गया रूट कॉस एक्स प्लस, अब देखो ध्यान से ये साइन एक्स है, और प्लस यहाँ देखो क्या है तुम्हारे पास, ध्यान दो यहाँ पर देखो, यहाँ पर रूट ले लो, रूट साइन एक्स है, तो यहाँ रूट साइन एक्स इससे मल्टीप्लाई होकर रूट साइन एक्स आ जाएगा, तो root sine x plus root cos x ऊपर चला जाएगा रूट साइन एक्स, ऊपर चला जाएगा रूट साइन एक्स, ठीक है, तो ऊपर चला गया रूट साइन एक्स और यहाँ आ जाएगा root sine x plus root cos x, तो ऊपर आ गया रूट साइन एक्स और नीचे आ गया root sine x plus root cos x, और ये पूरा बन गया dx। अब देखो दोनों का नीचे का डिनोमिनेटर तो सेम है, तो यहां से कितना आ गया i 2i equals to, ये आ रहा है हमारा 2i equals to, ये जो 2i आ रहा है वो पाई बाई 6 से लेकर पाई बाई 3 आ रहा है, और एलसीएम क्या है हमारा root cos x plus root sine x, ठीक है, और ऊपर भी है हमारा root cos x plus root sine x, ये आ रहा है, ठीक है, और ये हमारा dx, ये हमारा dx, ठीक है। अब देखो ये दोनों कट जाएगा, तो dx का क्या आ गया x, तो 2i बराबर आ रहा है तुम्हारा पाई बाय 6 से लेके पाई बाय 3, और ये तुम्हारा dx बचा, तो यहां से 2i equal to कितना आ गया हमारा, dx का इंटीग्रेशन हो गया x, और कहाँ पाई बाय 6 और ऊपर पाई बाय 3, ठीक है। तो यहां से कितना आ रहा है तुम्हारा, ध्यान दो, 2i equal to ऊपर आ गया pi by 3 minus pi by 6, तो यहां से क्या आ गया 2i equal to pi by 3 minus pi by 6, ये हो गया 60 डिग्री, ये हो गया 30 डिग्री, घट के 60 डिग्री, पाई बाय 6 आ जाएगा, और 2 को यहां लेके आ जाओ, तो i equal to pi by 12 answer आ रहा है, i equal to pi by 12 answer आ रहा है, पाई बाय 12 आंसर आ रहा है, ठीक है, बिल्कुल बच्चों पाई बाय 12 आंसर आ रहा है, पाई बाय 12। चलो ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लिख लो जल्दी से इसको, ये बनाओ जल्दी, integrate e to the power x cos x, integrate e to the power x cos x, इसको जल्दी से बनाओ, ठीक है, बनाओ जल्दी से इसको। मैं भागलपुर से हूं भाई, ठीक है, भागलपुर से हूं। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग, इसको बनाते हैं आईलेट से, बिल्कुल आईलेट से बनेगा, आईलेट से ही बनेगा बिल्कुल। तो चलो देखो आईलेट से ये बनेगा सॉल्यूशन। देखो क्या है हमारे पास, i equal to e to the power x cos x dx। तो आईलेट I for inverse है नहीं मेरे पास, है ना, L for logarithm नहीं है, A for algebraic नहीं है, T है ट्रिगोनोमेट्रिक पहला और एक्सपोनेंशियल दूसरा। अच्छा देखो ध्यान से, ये एक क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है ये। यहां पर क्या होता है समझ लो बात, यहां पर क्या होता है कि हाँ ये cos और e का पावर x कभी भी डिफरेंशिएट होके खत्म नहीं होता है, कभी भी डिफरेंशिएट होके खत्म नहीं होता है, ठीक है।
ज्यादा क्वेश्चन डिफिनिट से ही रहता है या इनडिफिनिट से, ऐसा कुछ भी नहीं है बच्चों, जैसा मन होता है दे देता है, है ना। कोई जो है जेई का क्वेश्चन नहीं है, जेई में ज्यादा डिफिनिट से होता है, जेई में ज्यादा डिफिनिट से होता है जेई में। यहाँ Bihar Board है, अपने मन से देता है, जो मन करता है उसको दे देता है, ठीक है। तो चलो, तो अभी देखो इसको ना नंबर 1 मान लेंगे, क्योंकि देखो इस फंक्शन का भी कितना भी डिफरेंशिएशन करोगे या इंटीग्रेशन करोगे खत्म नहीं होगा। साइन का भी कॉस का डिफरेंशिएशन करोगे तो एक बार कॉस से साइन, साइन से कॉस, इंटीग्रेशन करोगे साइन से कॉस, कॉस से साइन, चलता रहेगा। तो इसको जो है ना ये दोनों फंक्शन, ऐसे फंक्शंस को प्लास्टिक फंक्शन हम बोलते हैं। प्लास्टिक की तरह कभी खत्म नहीं होता है, क्या होता है, कभी खत्म ही नहीं होता ये फंक्शन। इसीलिए इंटीग्रेट करो, डिफरेंशिएट करो, बस चेंज होते जाएगा। साइन से कॉस, कॉस से साइन, साइन से कॉस, कॉस से sine, e to the power x का कुछ भी करो तो e to the power x ही रहता है। इंटीग्रेट कर दो, डिफरेंशिएट कर दो, वही। तो जब इस तरह का तुम्हारे पास प्लास्टिक फंक्शन आ जाए जो खत्म नहीं होता है, तो हम ना इसका 1 मान लेते हैं और इस आई का यूज करेंगे हम लोग आगे, ठीक है। तो अब देखो यहां से, तो यहां से क्या आ गया हमारा, I equal to cos को रख लेते हैं पहले, तो cos x रख लिए, e to the power x का इंटीग्रेट कर रहे हैं, minus differentiation of cos x, differentiation of cos x और integration of e to the power x और साथ में क्या किया dx, और इस पूरे का इंटीग्रेशन किए, ठीक है। और यहां से देखो I equal to क्या आ रहा है तुम्हारा, cos x और e to the power x का integration e to the power x, cos का डिफरेंशिएशन हो जाता है माइनस साइन x और e to the power x का e to the power x। तो अब तुम्हारे पास क्या आ गया, I equal to e to the power x cos x है, अब माइनस माइनस प्लस, और फिर से देखो तुम्हारे पास एक इंटीग्रेशन बाय पार्ट का सवाल आ गया फिर से दोबारा से, तो ये फिर फर्स्ट हो गया, ये तुम्हारा सेकंड हो गया। तो माइनस माइनस प्लस बाहर, साइन एक्स को हम लोग अलग कर रहे हैं, e to the power x dx हो गया, और क्योंकि ये माइनस माइनस प्लस है तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, minus d by d x, और यहाँ पर है हमारा sine x, d by d x हमारा यहाँ पर है साइन एक्स, और integration e to the power x cos x d x, और यहाँ पर ले लो dx, ऐसा आ रहा है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ से क्या आ रहा है, I equal to e to the power x cos x, और यहाँ पर साइन एक्स है, ये साइन एक्स और e to the power x minus और d by d x sine x का हो गया cos x, e to the power x d x, इसका इंटीग्रेशन। और ये वाला चीज जो आ गया वापस से देखो e to the power x cos x d x, ये क्या है, वही 1 है। और ये क्वेश्चन कम से कम 4 बार पूछा गया है पिछले 10 सालों में, 4 बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कर लो नोट, ठीक है। तो इसको आई लिख देंगे हम लोग। तो अभी क्या हो रहा है हमारा, I equal to e to the power x common ले लिए, तो यहाँ क्या बचा, cos x plus sine x, cos x plus sine x और माइनस आई, और सब खत्म हो गया, कांस्टेंट उठा के इधर ले लो, तो 2i equal to e to the power x cos x plus sine x, cos x, अरे भाई cos x plus q क्या हो रहा है, cos x plus sine x और प्लस 2, ठीक है, ये cos x है, ऐसा, और यहाँ c है। अब 2 को नीचे ले लो तो I equal to क्या हो जाएगा तुम्हारा e to the power x by 2, और ये है तुम्हारा cos x plus sin x और प्लस c by 2, तो c ही ले लो या k ले लो, कुछ भी ले लो, यही आंसर हो गया। नोट करो जल्दी से, नोट करो जल्दी से। C by 2, c by 2 को सिर्फ c कर सकते हो, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ये 88 बनाओ जल्दी से बनाओ, आसान सा क्वेश्चन है। 88, 88 बनाओ जल्दी से। चलो ठीक है, ये sin x cos x क्या है तुम्हारे पास, sin x cos x, तो sin x cos x का फॉर्मूला होता है sin 2x by 2, sin 2x by 2, ठीक है। sin x cos x का फॉर्मूला होता है sin 2x by 2, इसका फॉर्मूला लगा लो, इसका क्या करो फॉर्मूला लगा लो, ठीक है, बिल्कुल -1/8 cos x, देख लेते हैं बना के भाई, देख लेते हैं बना के, ठीक है, देख लेते हैं बना के। देखो तो इसको i equal to बनाते हैं, इसको सॉल्यूशन i equal to क्या है तुम्हारे पास, sin x cos x, sin square x cos square x और साथ में हमारा dx, sin square x cos square x और साथ में हमारा है dx, ठीक है। तो यहां से क्या आ गया तुम्हारा i equal to, इसी को लिख सकते हैं sin x cos x का होल स्क्वायर dx, है ना, और this implies i equal to sin x cos x को क्या बोलते हैं, sin 2x by 2, तो sin 2x by 2 का होल स्क्वायर और साथ में हो गया dx, ठीक है, होल स्क्वायर और साथ में क्या हो गया तुम्हारा dx हो गया।
ठीक है, बनाओ जल्दी जल्दी। तो क्या आ जाएगा, ये 1/4 तो बाहर आ गया, I equals to 1/4 तो बाहर आ गया, और ये साइन स्क्वायर 2x है, साइन स्क्वायर 2x और dx है, ठीक है, sine square 2x dx है। अब देखो हमारे पास फॉर्मूला होता है साइन स्क्वायर थीटा का 1 minus cos 2 theta by 2, 1 minus cos 2 theta by 2, ठीक है, 1 minus cos 2 theta by 2, ऐसे कर सकते हो। अच्छा इसको मान के भी बना सकते थे, है ना, कि अगर हम इसको बदल देते किसी में तो ये मान के भी बन जाता, तो चलो ऐसे ही कर देते हैं। तो अभी देखो क्या आ रहा है हमारे पास, तो this implies I equals to 1/4, और अभी यहाँ साइन स्क्वायर थीटा का 1 minus cos 2 theta by 2, तो यहाँ आ जाएगा 1 minus cos 2 theta, 2x का क्या आ गया 4x by 2, और साथ में क्या है तुम्हारा dx। अब देखो 4 बाहर चला गया, तो I equals to कितना आ रहा है 1/8, और इंटीग्रेशन 1 माइनस कॉस 4x और साथ में क्या है हमारा dx, ऐसा है, ठीक है, साथ में क्या है dx। तो I equals to कितना आ रहा है तुम्हारा 1/8, और देखो 1 का इंटीग्रेशन क्या होता है x, और माइनस कॉस का क्या होता है साइन 4x by 4, है ना, और प्लस सी। अब इसको मल्टीप्लाई कर दो तो I equals to कितना आ रहा है तुम्हारा 1/8x और माइनस 1/32 साइन 4x और प्लस सी, ये हमारा आंसर है। कर लो नोट, 1/8 माइनस साइन 4, बिल्कुल सही है रेनू गुप्ता, बिल्कुल सही है आपका, ठीक है, बिल्कुल सही है, ठीक है, करो इसको जल्दी। आगे बढ़ते हैं हम लोग अब। चलो बनाओ इसको 89 को, जल्दी से बनाओ 89 को, है ना, 89 को जल्दी से बना लो, जल्दी से 89 को बना लो। 5 मार्क्स वाला तैयारी कर चुके हैं, 5 मार्क्स वाला तो 20 मार्क्स का ही आएगा, है ना, 2 मार्क्स वाला 30 मार्क्स का आएगा, 2 मार्क्स वाला 30 मार्क्स का आएगा, तो जरूरी है। चलो अब देखो यहां पर सॉल्यूशन बनाओ इसको, I equal to क्या है तुम्हारे पास, 0 से a x dx by root under a square minus x square. Root के अंदर वाले चीज को आप मान लो, पुट कर लो रूट के अंदर वाले चीज को, तो पुट कर लेते हैं, ठीक है। A square minus x square equal to t, तो इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर का तो 0 minus 2x dx equal to dt, और यहां से कितना आ रहा है हमारा x dx जो है तुम्हारे पास वो -1/2 dt हो गया, ठीक है। तो देयरफॉर I, अच्छा इसका लिमिट भी बिठाना है ना कि when x equal to 0 तो this implies t equal to, अगर x का वैल्यू 0 ले लो तो t का वैल्यू a square आता है, t का वैल्यू क्या आ गया a square, और जब हमारा x का वैल्यू क्या है तुम्हारा a है, x का वैल्यू क्या है तुम्हारे पास a है, ध्यान दो x का वैल्यू a है, तो x का वैल्यू a लेंगे तो a square minus a square, तो t का वैल्यू 0 आ जाएगा। तो अब हमारे पास जो लिमिट आ रहा है वो कहाँ से कहाँ आ रहा है, a square से 0 आ रहा है और x dx को -1/2 dt, और नीचे क्या है तुम्हारा रूट t है, इस पूरे को रूट t, t माने थे तो रूट t आ गया। तो यहां से देखो I equal to, ध्यान दो ये माइनस है, अगर इस माइनस को देखो यहाँ पर इस दोनों का लिमिट अगर चेंज कर दें तो ये माइनस प्लस बन जाएगा, है ना। इस दोनों का लिमिट चेंज करके +1/2 बाहर ले लेते हैं और लिमिट चेंज करके ए स्क्वायर और 0 उल्टा कर देते हैं, और अब ये बचा 1/√t dt, ठीक है। तो 1/√t का इंटीग्रेशन क्या होता है 2 √t, तो यहां से क्या आ गया ऊपर लिख लेते हैं एक बार, तो this implies I equal to क्या है तुम्हारा 1/2 तो बाहर है और 1/√t का इंटीग्रेशन होता है 2 √t, 2 √t कहां से कहां 0 से a square, तो ये 2 0 से a square, ठीक है। तो यहां से ये दोनों तो कट गया, अब रूट के अंदर a square, अब माइनस रूट के अंदर 0, तो यहां से क्या बचा a, तो हमारा आंसर a है, आंसर a है, बिल्कुल राजू गुप्ता आंसर ए बिल्कुल सही है। लिमिट चेंज करना जरूरी, देखो बच्चों लिमिट चेंज करना जरूरी, अगर नहीं तुम चेंज करते हो तो तुमको क्या करना होगा, अभी तो ए रह रहा है, हम लोग का टी में चल रहा है, टी से जो अब हम ये कर लेंगे, टी पे ये वाला लिमिट मत लगा देना पुराना, टी को वापस से एक्स में लाएंगे और फिर जब एक्स में लाएंगे तब फिर जाके तुम लिमिट लगाओगे, तब जाके क्या होगा, दिक्कत नहीं होगी। और ऐसे तुम होता क्या है जनरली गलती क्या कर देता है बच्चा कि चल तो रहा होता है हमारा लिमिट जो है ना एक्स का लिमिट और डिफरेंशिएशन टी का करते हैं और टी के जगह एक्स वाला लिमिट लगा देते हैं तो गलती हो जाती है, ठीक है। टी के जगह एक्स का लिमिट लगा देते हैं तो गलती हो जाती है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, बनाओ इसको 90 नंबर, पहले भी हम लोग कर चुके हैं, एक बार जल्दी से इसको बनाओ, एक बार कर चुके, चलो बन गया होगा। 4, ठीक है, पिछले दिन बनाए थे। क्वाड्रेंट बनाना पड़ेगा, बिल्कुल बिल्कुल क्वाड्रेंट बनाना पड़ेगा बच्चों, बिल्कुल क्वाड्रेंट बनाना पड़ेगा इसके लिए, ठीक है, बिल्कुल क्वाड्रेंट बनाना पड़ेगा।
चलो देखो कॉस का कहाँ है, 0 से 2 पाई तक है हमारा, कहां से कहां तक है, 0 से 2 पाई तक है। तो ध्यान दो 0 से 2 पाई तक है, तो सोल्यूशन क्वाड्रेंट बनाना पड़ेगा, 0 से 2 पाई। एक दिन हम बता चुके हैं क्वाड्रेंट के चक्कर, क्वाड्रेंट के लिए, अब आज थोड़ा सा ऐसे बना के दिखाते हैं कॉस का ग्राफ कैसा चलता है। कॉस का ग्राफ कैसा चलता है, 0 से 2 पाई के लिए अगर ग्राफ बनाओ, ये 0 है, ये पाई बाई 2 है, ये पाई है, ये 3 पाई बाई 2 है और ये 2 पाई है, ठीक है। तो देखो कॉस का ग्राफ कैसा चलता है, आज ना तुम लोगों को जो है ग्राफ पर बताते हैं, ठीक है। ये ऊपर 1 है, ये नीचे -1 है, तो कॉस का ग्राफ कॉस 0 पर 1 से ऐसा ग्राफ चलता है कॉस 0 का, ध्यान देना। उस दिन क्वाड्रेंट पे बताए थे पिछले क्लास में, आज ग्राफ पर देख लो। ये ऐसा, ये कॉस का ग्राफ याद होगा, पढ़ा था इस टाइप से, इस टाइप से पढ़ा था, ये 2 तक चलेगा ना ऐसा। तो क्या दिखा, कॉस जो है यहाँ 0 से पाई में पॉजिटिव है, इधर पॉजिटिव है, इधर निगेटिव है। तो 0 से पाई में देखो, 0 से पाई में पॉजिटिव और 3 पाई बाई 2 से 2 पाई में पॉजिटिव, बाद बाकी यहाँ निगेटिव, यहाँ निगेटिव है तुम्हारा, यहाँ निगेटिव है तुम्हारा, ठीक है। सेकेंड क्वाड्रेंट पाई से, अरे भाई मिट क्यों रहा है, यहाँ से पाई बाई 2 से पाई में निगेटिव और पाई से 3 पाई बाई 2 में निगेटिव, बिल्कुल यहाँ से यहाँ भी वही होता था ऐसा। तो ये था तुम्हारा 0, ये था तुम्हारा पाई बाई 2, ये था तुम्हारा पाई, ये था तुम्हारा 3 पाई बाई 2 और ये था तुम्हारा 2 पाई, ठीक है। तो यहाँ पर पॉजिटिव होता है कॉस, यहाँ निगेटिव, यहाँ निगेटिव और यहाँ पॉजिटिव। बिल्कुल ये ग्राफ या तो ग्राफ पर देख लो या तो क्वाड्रेंट पर देख लो, क्वाड्रेंट पर देख लो या ग्राफ पर, एक ही बात है। तो देखो 0 से 2 पाई, तो अब हम लोग क्या कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो हमारा क्वेश्चन है 0 से 2 pi modulus cos x dx, ठीक है, और प्रूफ करना है अपने को क्या चीज, 4। अच्छा 4 प्रूफ करना है इसको। तो चलो देखो यहाँ पर, तो क्या आ गया तुम्हारे पास, हम लोग पहला कहां से कहां चलेंगे, 0 से पाई तक चलेंगे, पाई बाय 2 तक चलेंगे। तो 0 से पाई बाय 2 तक चलेंगे और यहां पर देखो पॉजिटिव है, तो मोड के अंदर से अगर मोड के अंदर का चीज कोई पॉजिटिव है तो वो चुपचाप बाहर आ जाता है। तो यहां से आ गया cos x dx, ठीक है, प्लस अब कहां से कहां चलेंगे, पाई बाय 2 से पाई तक चलेंगे, या फिर तुम यहां से यहां भी ले सकते हो, पाई बाय 2 से कहां तक ले सकते हो, 3 पाई बाय 2 तक ले सकते हो, पाई बाय 2 से 3 पाई बाय 2 तक भी ले सकते हो, क्योंकि यहां से यहां तक तो निगेटिव ही है, तो एक ही चल रहा है, तो सब निगेटिव ही है, तो यहां से यहां तक डायरेक्ट ले लेते हैं, थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा। तो पाई बाय 2 से 3 पाई बाय 2 ले लो, ये निगेटिव आ गया तो निगेटिव आ गया, तो यहाँ क्या आ जाएगा, minus cos x dx आ गया, ठीक है, और प्लस अब आखिरी में फिर कहां से 3 पाई बाय 2 से 2 पाई तक, तो 3 पाई बाय 2 से 2 पाई तक, यहां पर फिर पॉजिटिव है तो कॉस मॉडुलस से चुपचाप बाहर आ जाएगा, ऐसा आ गया। अब देखो सबका, तो यहां से क्या आ रहा है, कॉस एक्स का इंटीग्रेशन साइन एक्स, तो साइन एक्स कहां से कहां, 0 से पाई, ये माइनस बाहर ले लो, cos x का इंटीग्रेशन sin x, और sin x कहां से कहां, पाई बाई 2 से 3 पाई बाई 2 तक, और प्लस cos x का इंटीग्रेशन sin x, और ये कहां से कहां, 3 पाई बाई 2 से 2 पाई तक। अब सबको बिठा दो यहां से, तो यहां पर आ गया cos pi minus cos 0, ठीक है, और minus cos 3 pi by 2 cos 3 pi by 2 minus cos pi by, sorry cos नहीं है साइन है ना, ये साइन है भाई, साइन 0, और यहाँ पर साइन 3 पाई बाई 2, और यहाँ पर क्या है तुम्हारा sine pi by 2, sine pi by 2, और plus sine 2 pi minus sine 3 pi by 2, ऐसा हो गया, ठीक है। तो हम उधर वाला सब मिटाते हैं, अब बस इसका वैल्यू निकाल लो, हमारा आंसर आ जाएगा। प्रूफ करना था, हम इसको मिटा रहे हैं, हम इसको भी मिटा रहे हैं, ठीक है। तो अब देखो क्या आ रहा है हमारे पास, तो this equal to, अभी देखो साइन पाई, ये तो जीरो होता है, cos pi zero, cos pi by 2 है ना, सॉरी पाई बाई 2 है भाई, यहाँ पाई बाई 2, ये पाई बाई 2, तो साइन पाई बाई 2 कितना होता है 1, साइन पाई बाई 2 कितना होता है 1, तो 1 माइनस 0 माइनस साइन 3 पाई by 2। अच्छा साइन का वैल्यू अगर तुम देखोगे तो यहाँ पर साइन का वैल्यू यहाँ लिख देते हैं हम, यहाँ जीरो होता है, यहाँ 1 होता है, यहाँ जीरो होता है, यहाँ -1 होता है, है ना। तो अब sine 3 pi by 2 minus 1, sine 3 pi by 2 क्या आ रहा है तुम्हारा -1 -1, ठीक है, और माइनस साइन पाई बाई 2 कितना आ रहा है तुम्हारा, वो तो 1 आ रहा है, 1, ठीक है, और plus sine 2 pi, sine 2 pi 0 आ रहा है, और माइनस, ठीक है, sine 3 pi by 2, sine 3 pi by 2 -1 आ रहा है, तो यहां से -1 आ गया ऐसा, ठीक है। तो अब देखो यहां से आ रहा है 1 माइनस माइनस 1 माइनस 1 माइनस 2 और माइनस माइनस प्लस 1, तो 1 प्लस 2 प्लस 1 बराबर 4, ये रहा हमारा आंसर, ठीक है। चलो इसको जल्दी से एक बार स्क्रीनशॉट लो, देख लो इसको, हम आगे बढ़ते हैं। 88 के आंसर में मिस्टेक है, क्या मिस्टेक है भाई 88 के आंसर में, क्या मिस्टेक है, फिर से चेक कर लेते हैं 88 का। ये तो हमारा फॉर्मूला लिखा हुआ है, sine square x cos square x, sine x cos x का whole square, sine 2x by 2, 1/4 गया, sine square 2x, sine square 2x का 1 माइनस cos 4x by 2, सही है। और अब ये कितना आ गया तुम्हारा, ये फॉर्मूला, ये सब तो फॉर्मूला यहाँ तक है, तो 1/8 1 माइनस cos 4x, 1 का इंटीग्रेशन x, cos का sin 4x by 4, तो 1/8 32 साइन, सही है भाई, बिल्कुल सही है, सही है।
लास्ट स्टेप 1/8x minus और चौके 32 साइन 4x plus, ए भाई सी वो ठीक है ना, सी में नहीं लगाते हैं। Cos 4x integration cos 4x का साइन 4x हो जाएगा भाई, cos 4x का साइन 4x आएगा, सही है भाई, ठीक है। cos 4x का साइन 4x होगा ना इंटीग्रेशन, ठीक तो है ना। चलो ठीक है, ये 90, चलो ये 91 बनाओ इसको, हमको इंटीग्रेट करना है cot square x dx, cot square x dx, करो इसको इंटीग्रेट। 89 एक बार बता दीजिए प्लीज, 89 तो बता दिए भाई, 89 बना इसको तब तक लिखा, 89 बता तो दिए, root under a square minus x square, ये इसको टी मान लिए, ठीक है। तो इसका ए स्क्वायर का 0, एक्स स्क्वायर का -2x, ये dt, x को यहाँ रखें -2 के इधर 1/2 dt, और यहाँ पर जब x की वैल्यू 0 होगी तो t की वैल्यू ए स्क्वायर होगी, और जब x की वैल्यू a होगी, यहाँ पर a रख दो तो a square t की वैल्यू 0 होगी, तो a square से 0 लिमिट आ गई मेरी। ऊपर में चल रही थी x dx, x dx की वैल्यू -1/2 dt और नीचे रूट टी आ गई है ना, और this implies I equal to, ये देखो माइनस था ना, इस दोनों का लिमिट को ऊपर वाले को नीचे, नीचे वाले को ऊपर लेके जाएंगे तो इसका साइन चेंज होता है, तो माइनस था तो माइनस से प्लस बन गया 1/2 बाहर। अब ये 1/√t dt, 1/√t का इंटीग्रेशन होता है 2 √t, 1/2 तो पहले से बाहर है, लिमिट a square by 0, तो ये 2 2 तो बाहर निकल के कट जाएगा, कांस्टेंट है। अब यहाँ पर root under a square minus root under 0, तो ये तो 0 हो गया, ए स्क्वायर का ए आ गया, खत्म। चलो बनाओ ये वाला, तो इसका देखो क्या है, जिसका बना ठीक है, नहीं तो देखो यहाँ I equal to क्या है तुम्हारे पास, कॉट स्क्वायर एक्स, तो कॉट स्क्वायर एक्स का और टेन स्क्वायर एक्स का बोले नहीं बनता है, तो उसको क्या करते हैं, पहले कॉसेक और सेक में चेंज कर लेते हैं, तो चेंज कर लेते हैं, ठीक है। ये आ जाएगा हमारा cosec square x minus 1 और साथ में dx, और अब क्या आ गया I equal to cosec square x का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉट एक्स और माइनस एक्स प्लस सी, ये रहा, जल्दी से, बिल्कुल सही है, minus cot x plus x है ना, सही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये वाला बनाओ फटाक से, 0 से pi by 2 cos square x, 0 से pi by 2 cos square x बनाओ, 0 से pi by 2 cos square x बनाओ।
0 से पाई बाय 2 कॉस स्क्वायर बनाओ। देखो सॉल्यूशन इसको कैसे बनाता है, I equal to आ गया हमारा 0 से पाई बाय 2 और यहां हमारा cos square x dx, ये हमारा cos square x dx number 1। लगा लेते हैं फॉर्मूला फिर से वही वाला, तो यहां से क्या आ गया हमारा, this implies I equal to 0 से पाई बाय 2, 0 से पाई बाय 2 और cos square x, तो इसको क्या लिखेंगे, cos square pi by 2 minus x। Property use कर लिए हम लोग, pi by 2 minus x dx। तो एक्चुअली में ये क्या हो जाएगा, cos square pi by 2 minus x तो साइन स्क्वायर x हो जाएगा। तो I equal to 0 से पाई बाय 2 है और cos क्या आ जाएगा तुम्हारा, साइन स्क्वायर x और साथ में dx। ये रहा नंबर 2। अब दोनों को जोड़ दो, 1 + 2, 1 + 2 we get, 1 और 2 को हम लोग जोड़ते हैं, ठीक है। तो this implies I कितना आ गया, 2i 0 से पाई बाय 2 और cos square x sine square x, तो ये आ रहा है हमारा cos square x और प्लस साइन स्क्वायर x, दोनों को जोड़ लिए, साथ में आ गया dx, और हम जानते हैं cos square x sine square x क्या हो जाता है, 1 हो जाता है। तो यहां से आ गया हमारा 2i 0 से पाई बाय 2 और ये 1 dx है ना, तो 1 का तो इंटीग्रेशन 1 dx मतलब dx का इंटीग्रेशन x हो जाता है। ये तो हो गया x कहां से कहां, 0 से पाई बाय 2, ठीक है। तो 2i equal to कितना आ गया तुम्हारा, पाई बाय 2 माइनस 0, और i का वैल्यू कितना आ गया पाई बाय 4, i का वैल्यू कितना आ गया पाई बाय 4। ये रहा हमारा आंसर। कर लो नोट जल्दी, कर लो नोट जल्दी। पाई बाय 4 बिल्कुल सही है, पाई बाय 4। आगे बढ़ते हैं, पाई बाय 4 ये बनाओ जल्दी से, 0 से pi by 4 tan square x dx, pi by 4 बिल्कुल सही है, pi by 4, pi by 4 बिल्कुल सही है। चलो देखो यहाँ पर क्या है तुम्हारे पास, tan square x dx, तो क्या है तुम्हारा सॉल्यूशन, I equal to 0 से पाई बाय 4 और क्या है तुम्हारा tan square x dx। तो यहाँ पर पाई बाय 4 है, कुछ बनेगा नहीं, तो टेन स्क्वायर को ही तोड़ लेते हैं। तो I equal to कितना आ रहा है हमारा 0 से पाई बाय 4 और टेन स्क्वायर x को क्या लिखते हैं हम लोग, sec square x minus 1 dx, sec square x minus 1 dx ऐसा है। तो यहां से I equal to कितना आ रहा है तुम्हारा, सेक स्क्वायर x का इंटीग्रेशन हो गया टेन एक्स और माइनस एक्स ये आ रहा है, और 0 से पाई बाय 4, तो क्या आ जाएगा तुम्हारा, तो i equal to pi by 4 अगर लेंगे तो हो जाएगा 10 pi by 4 minus pi by 4, ऐसा आ गया, माइनस पाई बाय 4, और माइनस 0 लेंगे तो 10 0 माइनस 0, 10 0 माइनस 0, तो i equal to क्या आ रहा है 10 pi by 4 1 minus pi by 4 और 10 0 0, ये सब 0 आ गया, तो i की जो वैल्यू आ गई 1 माइनस पाई बाय 4, ये हमारा आंसर है, ये हमारा आंसर है, ठीक है, ये हमारा आंसर है। करो नोट जल्दी से, 1 minus pi by 4, 1 minus pi by 4 answer आ जाएगा हमारा, 1 माइनस पाई बाय 4, बिल्कुल सही है, 1 माइनस पाई बाय 4। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ये बनाओ इंटीग्रेशन 94, जल्दी से इसको बनाओ, इंटीग्रेशन 94, देखो क्या है तुम्हारा, बहुत आसान है। सॉल्यूशन I equal to क्या है तुम्हारा 3x to the power 2 plus e to the power x और साथ में हमारा dx है, साथ में हमारा क्या है dx है। अब देखो ये आसान है, I equal to 3 तो कांस्टेंट है, बाहर हो गया, x का पावर 2 का इंटीग्रेशन x cube by 3 और e to the power x का e to the power x plus c, 3 3 यहां से कट गया, आंसर आ रहा है x cube plus e to the power x plus c, ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है, ये आई। चलो जल्दी से इसको लिख लो, फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी से इसको लिखो, आगे बढ़ते हैं। ग्राफ का क्लास तो पढ़ा दिए भाई, चलो आगे बढ़ते हैं। 95 इसको बनाओ जल्दी से, 95 इसको बनाओ जल्दी से, 95 देखो क्या है तुम्हारे पास solution, i equal to 3x square by x to the power 6 plus 1 dx, 3x square by x to the power 6 plus 1 dx। तो देखो यहां से पुट कर लो, ठीक है, x का पावर 6, तो x cube को मान लेते हैं t, तो क्या आ जाएगा तुम्हारा 3x square dx equal to dt। तो देखो यहां से क्या आ गया, तो देयरफॉर I जो आ रहा है हमारा, ऊपर वाला चीज तो है dt और नीचे x6 मतलब इसका स्क्वायर, x6 कहने का मतलब x cube का स्क्वायर कर देंगे तो x6 आ जाएगा ये, तो मतलब t square plus 1, तो ये क्या होता है tan inverse x, तो this equal to tan inverse x plus c, tan inverse x plus c, ये हमारा आंसर है, tan inverse x plus c, ये हमारा आंसर है, tan inverse x plus c। Note करो जल्दी। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। 96, ठीक है, देखो 96 क्या है हमारे पास सॉल्यूशन, I equals to x sine inverse x by root under 1 minus x square dx, ठीक है, root under 1 minus x square dx। तो हम लोग पुट कर रहे हैं किसको, साइन इनवर्स एक्स को, तो sine inverse x equal to t, तो इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो 1 by 1 minus x square root के अंदर में dx जो है वो dt के बराबर है। और अभी देखो यहाँ से अगर साइन इनवर्स एक्स टी है तो x बराबर क्या हो जाएगा तुम्हारा साइन t, x बराबर क्या हो जाएगा तुम्हारा साइन t। तो देयरफॉर अब i जो हमारे पास आ रहा है इस x के बदले में लिखते हैं साइन t, ठीक है, और साइन इनवर्स x के बदले में लिखते हैं t, और 1 by root under 1 minus x के बदले में लिखते हैं dt, ये आ गया। तो ये तुम्हारा फिर से बाय पार्ट बन जाएगा, ठीक है। I let लगाओ, I for inverse, L for logarithm, F for algebraic, मतलब t को पहला और साइन t को दूसरा मानते हुए इसको इंटीग्रेट कर दो बाय पार्ट से। तो क्या आ जाएगा तुम्हारा यहां से, तो this implies I equal to पहला छोड़ दो t, integration sine t dt minus differentiation d by dt t और integration sine t dt, और इस पूरे का क्या करो dt कर दो, इस पूरे का क्या करो dt कर दो, ठीक है। तो अभी क्या आ गया तुम्हारा I equal to t और साइन का होता है minus cos t integration, sine का इंटीग्रेशन माइनस cos t और minus dt by t 1 आ गया, और साइन का इंटीग्रेशन माइनस cos t और साथ में dt। तो अभी क्या आ रहा है तुम्हारा, ये माइनस टी है ना, minus cos t, minus cos t, तो यहां से I equal to कितना आ गया minus t cos t, minus t cos t और माइनस माइनस प्लस, cos का इंटीग्रेशन होता है साइन, तो साइन t और प्लस सी। अब t का जो वैल्यू है वो डाल दो साइन इनवर्स x, तो I equal to क्या आ गया माइनस टी, तो t है हमारे पास साइन इनवर्स x minus, अच्छा cos t, ये cos t है ना, तो cos को तुमको साइन में बदलना पड़ेगा, 1 minus sine square t, cos t को लिख रहे हैं, और प्लस साइन t तो x हो गया प्लस सी। अब देखो ये क्या आ जाएगा तुम्हारा, आगे और बढ़ जाओ, तो I equal to minus sine inverse x और root under 1 minus sine square t, तो साइन टी एक्स है तो साइन स्क्वायर टी क्या हो जाएगा x square plus x plus c, ये हमारा आंसर है। Minus sine inverse x root under 1 minus x square plus x plus c। लिखो जल्दी इसको।
95 का लास्ट स्टेप गलत हो गया है। क्या गलत हो गया भाई, क्या गलत है बताओ? इसमें तो कुछ है ही नहीं, इसमें गलत क्या होगा? अरे x cube को t माने तो x का पावर 6 हो गया तुम्हारा, x का पावर 6 t square आ गया, ये 1 आ गया, 3x square dx dt आ गया, dt by 1 plus t square tan inverse t। अच्छा एक और डालना था ना, एक और डालना था, आगे बनाना था, tan inverse t plus c, तो ये आ गया तुम्हारा tan inverse और t का वैल्यू डाल दो x cube plus c, ये रहा। ठीक है, t का वैल्यू डालना भूल गए थे, ठीक है कर लो इसको। आगे बढ़ते हैं, 96 हो गया ये। चलो 97 बनाओ, 97 बनाओ, चलो आगे बढ़ो आगे बढ़ो। चलो देखो 97 ऐसे बनाते हैं इसको, solution I equals to sine square x by 1 plus cos x dx। ठीक है, तो I equals to क्या होता है, साइन स्क्वायर x को 1 minus cos square x by 1 plus cos x dx, और यहां से I equals to क्या आ गया तुम्हारा 1 माइनस कॉस स्क्वायर x, तो 1 plus cos x into 1 minus cos x और साथ में 1 प्लस कॉस x और साथ में dx। तो यहां से 1 plus cos x 1 plus cos x cut जाएगा, तो बचा क्या यहाँ पर 1 माइनस कॉस x है ना। तो इंटीग्रेशन हो गया हमारा 1 माइनस कॉस x, तो I equal to integration हो गया हमारा 1 माइनस कॉस x और साथ में हमारा हो गया dx। तो I equal to 1, I equal to 1, 1 का इंटीग्रेशन x और cos का sin x और प्लस c। चलो x minus sine x plus c, बहुत सही है, एकदम सही है रेनू गुप्ता, सही है एकदम। चलो चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। चलो यहाँ पे हमारा इंटीग्रेशन हो गया खत्म। अब हम लोग क्या करेंगे, डिफरेंशियल इक्वेशन बनाएंगे। हम लोग क्या बनाएंगे, डिफरेंशियल इक्वेशन बनाएंगे। तो चलो डिफरेंशियल इक्वेशन और वेक्टर, हम लोगों को 120 तक पहुंचना है, 120 तक क्वेश्चन है, 98, अभी 22 क्वेश्चन और है हमारे पास। जल्दी से इसको बनाओ, जल्दी से इसको बनाओ, बनाओ बच्चों इसको जल्दी से।
चलो देखो इसको कैसे बनाते हैं। सॉल्यूशन क्या है हमारे पास, root a plus x dy by dx, dy by dx plus x equals to 0। तो यहां से क्या आ गया हमारा, root under a plus x dy by dx equals to minus x। और आज जो है रात में 9:30 बजे ऑब्जेक्टिव की क्लास होगी, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस है ना। तो लगभग लगभग हम लोग 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो आज जरूर बनाएंगे रात में, लगभग लगभग 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग आज रात में जरूर बनाएंगे, 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो आज फिर 9:30 बजे रात में आप लोगों को एकदम मोबाइल चार्ज करके आ जाना है रात में 9:30 बजे। लगभग लगभग 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, आज से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन चलेगा, आज, कल सुबह, कल शाम में, 3 क्लास में ऑब्जेक्टिव खत्म हो जाएगा, है ना। उसके बाद 31 तारीख मतलब सोमवार को सुबह का क्लास जो होगा 9:30 या 10 बजे, वो पूरा फॉर्मूला का क्लास होगा। दिन में पूरा फॉर्मूला होगा, पूरी बुक की फॉर्मूला, जितनी भी फॉर्मूला है बुक में वो हम लोग पढ़ लेंगे, पूरा बुक का फॉर्मूला हो जाएगा। और उसके बाद रात में हम लोग कैसे एग्जाम देना है उस पैटर्न पर बात करेंगे 31 तारीख के रात में, ठीक है। चलो तो अब क्या है, यहाँ पर इसको उठा के इधर ले लेते हैं। तो dy by dx वो क्या है हमारा, minus x by root under a plus x, minus x by root under a plus x। तो यहां से क्या कर लिए, dy यहां रख लो और minus x by root under a plus x और यहां dx आ गया। अब इंटीग्रेशन दोनों साइड कर देते हैं, अब इंटीग्रेशन दोनों साइड कर देते हैं। तो देखो क्या हो रहा है अब हमारे पास, देखो रूट के अंदर वाला, इधर वाला तो y आ गया और इधर बचा minus x dx by root under a plus x। तो पुट कर लो अब हमारे पास a plus x को मान लो t है ना, तो x बराबर आ गया हमारा t minus a, x बराबर आ गया हमारा t minus a और dx बराबर हमारे पास आ गया dt, dx बराबर क्या आ गया हमारे पास dt। तो यहां से y बराबर हो गया माइनस और x के जगह हम लोग क्या लिखेंगे t minus a और dx के जगह लिखेंगे dt और नीचे है रूट t, है ना। तो यहां से y बराबर क्या आ गया तुम्हारे पास, minus integration t by root t और minus a by root t और साथ में हो गया dt। तो यहां से कट गया ये रूट t, रूट t का मतलब हो गया t का पावर 1/2, रूट t का मतलब हो गया t का पावर 1/2। लिख लो इतना सा जल्दी, इतना सा जल्दी लिखो।
आगे बढ़ते हैं, एक पेज चाहिए अपने को। हाँ, तो यहां से क्या आ गया अब हमारे पास देखो, तो this implies y equals to, this implies y equals to, अब देखो क्या है तुम्हारे पास, माइनस इंटीग्रेशन रूट टी है ना, रूट टी का मतलब टी का पावर 1/2, तो माइनस इंटीग्रेशन टी का पावर 1/2 dt, और फिर क्या है तुम्हारा इधर, इधर क्या है तुम्हारा minus minus plus a by root t dt plus a by root t dt, ऐसा। अब देखो यहां से माइनस टी, टी का पावर तो 1/2 प्लस 1, तो 3/2 बाई 3/2 हो गया, और प्लस ए बाहर 1 बाई रूट टी का 2 रूट टी होता है और प्लस सी होता है। तो यहां से आ गया तुम्हारा माइनस 2/3 और टी, देखो तो टी की वैल्यू कितनी है हमारी, टी की वैल्यू है ए प्लस एक्स, तो जहां टी है वहां पर रख दो a plus x, a plus x का पावर 3/2 और प्लस 2a root के अंदर ए प्लस एक्स और प्लस सी, तो ये हमारा आंसर हो गया। कर लो नोट जल्दी से, कर लो नोट जल्दी से इसको। अभी 120 तक पहुंचना है, अभी 120 तक पहुंचना है, अभी तो हम लोग 98-99 में ही है। आज नहीं छोड़ेंगे, आज इसको खत्म करेंगे, है ना, आज इसको खत्म करेंगे। टाइम कहाँ है, चलो आगे बढ़ते हैं इस बार। अच्छा ये 99, ये लॉन्ग क्वेश्चन है बच्चों, हम लॉन्ग क्वेश्चन में इसको बना दिए, भूल से यहाँ पर टाइप हो गया है, लॉन्ग क्वेश्चन में हम इसको बता चुके हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, ये वाला बनाओ 100, ये चलो देखो क्या ये तुम्हारे पास सॉल्यूशन क्या है तुम्हारे पास, dy by dx equal to e का पावर, इक्वल टू e का पावर x minus y। तो ये क्या आ रहा है तुम्हारा dy by dx equal to e to the power x by e to the power y। लेके आ जाओ y वाले को y के तरह, e to the power y dy equal to e to the power x dx। अब दोनों को क्या करो, इंटीग्रेट कर दो, तो e का पावर y का इंटीग्रेशन e का पावर y, e का पावर x का इंटीग्रेशन e का पावर x plus c। ये रहा हमारा आंसर, ठीक है। जल्दी जल्दी फटाफट बनाते चलो, बन गया, बहुत अच्छा बहुत अच्छा, है ना। आगे बढ़ते हैं। <laughs> क्या भाई तुम लोग जो है ना मैसेज करते हो, मुस्कान पर सब है गुरुजी। बच्चों अभी तुम लोगों का एज ही ऐसा है, ठीक है। अब तो हम लोग बुढ़े होने चले, तो फिर तुम लोग को कुछ बोल भी नहीं सकते हैं, है ना। तो एज है ऐसा बच्चों, ठीक है, लेकिन आज तुम लोगों को पढ़ाई पर थोड़ा ध्यान देना चाहिए। एक सिंपल सा बात समझो, एक छोटा सा बात समझो, आज का यूथ जो जिसके पीछे अभी भागता है ना, आज का यूथ जिसके पीछे अभी भागता है, जैसे तुम लोग अभी टीनेजर्स हो और अभी क्या है ना, तुम लोगों का मन बहुत ऐसा करता होगा कि चलो ठीक है, एक दूसरे से कंपेयर करते हो, अच्छा उसकी कितनी गर्लफ्रेंड, उसकी कितनी गर्लफ्रेंड, उसकी दो है, अरे तरीका उसकी दो है, मेरी तो एक भी नहीं है, ऐसा। लेकिन सच बात एक मानो, डोनाल्ड ट्रम्प का नाम सुना है, है ना, तो उन्होंने 70 साल के एज में जो है ना शादी की है कि नहीं। ऐसा बहुत सारा तुमको केस मिल जाएगा, बहुत सारा केस मिल जाएगा कि ये जिसके पीछे अभी भाग रहे हो, जिसके पीछे अभी भाग रहे हो, वो कभी भी पाया जा सकता है, वो कभी भी किसी भी एज में पाया जा सकता है। लेकिन क्या आईआईटी जो है तुम अभी हम चाहे आईआईटी कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं, है ना। अभी हमारे एज में, मतलब जो ये एज जो है तुम्हारा, जो अभी 12 चल रहा है, इसके बाद एक साल और आएगा, यही 2 साल तुम आईआईटी कर सकते हो, इसके बाद तुम चाह के भी नहीं कर सकते हो। बात समझ में आया? लेकिन जिसके पीछे अभी भाग रहे हो उसको जब चाहोगे तब कर लोगे। ठीक है बच्चों, तो पढ़ाई पर फोकस करो, ध्यान दो, बाद में बहुत सारी जो है ना तुमको मिल जाएगी। और बेटा कुछ नहीं कर पाए ना, नहीं कर पाए तो सच मानो एक भी नहीं मिलेगी, है ना, बड़ी मुश्किल है। आगे बढ़ते हैं, तो देखो यहां पर सॉल्यूशन क्या है तुम्हारा, x dy by y dx equals to 0। तो यहां से क्या आ रहा है तुम्हारा, x dy equals to minus y dx। तो ये क्या आ रहा है तुम्हारा, dy by y minus equals to minus dx by x। अब इंटीग्रेट कर लो, dy by y equals to minus dx by x, है ना। इसका क्या आ गया तुम्हारा, log y minus equals to minus log x और प्लस log में ले लो इसको भी, सारा log में चल रहा है तो ये भी log में ले लिया, log c। तो यहां से क्या आ गया, log y plus log x equals to log c, ये है तुम्हारा, है ना, ये है हमारा log। और बाद बाकी क्या है तुम्हारा, log x y equals to log c। तो यहां से x y equals to कितना आ गया हमारा c, ये हमारा आंसर है, नोट करो।
चलो आगे बढ़ते हैं, है ना। बोल रहा है बोर्ड में 75, बिल्कुल 75% आपको मिनिमम लाना है, है ना, 75% आपको मिनिमम लाना है, ठीक है। और देखो आगे का प्रोसेस चेंज होते रहता है, इसके बारे में कोई बड़ी बात नहीं है। 75%, और वैसे भी देखो जो 75% नहीं ला सकता ना वो आईआईटी बैठने लायक ही नहीं है, जेई बैठने लायक ही नहीं है, तो अब छोड़ दो तुम, है ना, तुमसे ना हो पाएगा। तो 75% तो आम बात है बच्चों, पढ़ोगे 75% तो आराम से आता है सारे बच्चों को, तो कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, चलो इसको बनाओ। 102 dy by dx plus y cot x बराबर 2 cos x, है ना। तो यहां पर ये किस फॉर्म में है, it is in the form of, it is in the form of dy by dx plus py equals to q, जहां पर p का वैल्यू जो है वो क्या है, cot x है, और q का वैल्यू जो है वहां 2 cos x है। तो अब IF निकाल लो, इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होता है, e to the power integration p dx। तो e to the power p dx, p क्या है तुम्हारा, cot x dx, ठीक है, cot x dx। कोई बच्चा लिखा 99 छूट गया, 99 जो है ना बच्चों हम लॉन्ग में पढ़ा दिए हैं, 99 जो है ना लॉन्ग में पढ़ा दिए हैं, लॉन्ग में पढ़ा दिए हैं, तो आप ना लॉन्ग वाला वीडियो देख लेना, उसमें पढ़ाए हुए हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। तो e to the power cot x, तो ये e to the power integration cot x का इंटीग्रेशन क्या होता है, log sin x, log sin x। तो ये क्या हो गया, e to the power log sin x का मतलब sin x हो गया। तो हमारा जो IF निकला वो क्या निकला, sin x निकला, ठीक है। तो ये तो तुम्हारा 1 था। सॉल्यूशन लिख लो अब। सॉल्यूशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन क्या होता है, solution of differential equation, differential equation is, differential equation का जो सॉल्यूशन होता है वो क्या होता है, ये y वाला है ना, y into I F equals to integration q into I F d x, याद ही होगा। बस इस पर अब बिठा दो, हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहां से क्या आ गया तुम्हारा, this implies y into I F क्या है, sin x, और equals to integration q, q क्या है हमारा 2 cos x और फिर IF, क्या हमारा sin x और साथ में dx, तो यहां से हो गया तुम्हारा y sin x equal to 2 sin x cos x क्या होता है sin 2x, तो ये आ गया तुम्हारा sin 2x और dx। और यहां से क्या है तुम्हारे पास y sin x equal to sin 2x का integration minus cos 2x by 2 और प्लस c, ठीक है। तो 2 से मल्टीप्लाई कर लो, 2y sin x, 2y sin x equal to minus cos 2x बराबर 2c, ये तो कांस्टेंट ले लो, के ही रहेगा, उठा के इधर कर लो, 2 sin x plus cos 2x, cos 2x equal to k, ये हमारा आंसर है। करो नोट जल्दी से, ये हमारा आंसर है। चलो ठीक है, सबका सही निकल रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं, बनाओ इसको 113, 113, 113 बनाओ। 2y sin x, हाँ 2y sin x, सही बात है, ये y छूट गया यहाँ पे, y भी है, सही है, 2y sin x plus cos 2x। चलो ठीक है, अब इसको सॉल्व करो, अब इसको सॉल्व करो। वो थोड़ा मोड़ा कहीं छूट जाता है तो तुम लोग अपने से देख लेना है ना, प्रोसेस समझ लो और बाद बाकी जो वो कैलकुलेशन है वो लोग आप अपने से भी कर लेना। देखो सोल्यूशन क्या है हमारे पास, 10y dx plus 10x dy equal to 0, ठीक है। तो यहां से क्या आ गया हमारा 10y dx equal to minus 10x dy, ठीक है। तो यहां से क्या कर लेना है, अभी dx नीचे ले लेते हैं, यहां से आ गया y वाला, हाँ ठीक है ऐसे कर लेते हैं। तो यहां से dx by minus 10x बराबर dy by 10y। तो y वाले को पहले ही लिखते हैं, तो ऊपर उठा लो, तो 10 ऊपर जाके क्या बन जाएगा, cot y dy equal to minus cot x dx। अब दोनों साइड क्या करो, इंटीग्रेट करो। तो cot y का इंटीग्रेशन क्या होता है, log sin y equal to minus log sine x, है ना, और प्लस सब साइन में है तो ये लॉग में, तो ये लॉग c ले लेते हैं, तो इसको उठा के इधर ले आओ, तो log sine x plus log sine y, और ये किसके बराबर है, लॉग c के बराबर है। तो log sine x plus log sine y, log sine x y हो जाएगा, sine x into sine y, तो log sine x into sine y equals to log c, ये इंटू है, इंटू, तो इसका मतलब साइन x और sine y equal to c, ये हमारा आंसर है। Sine x sine y, sine x sine y equal to c, लिख लो, sine x sine y equal to c, ठीक है, लिखो। आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये था 103, चलो ये 104, find the general solution of the differential equation. इसका डिफरेंशियल इक्वेशन का जनरल सॉल्यूशन निकालना है। इस डिफरेंशियल इक्वेशन का क्या करना है, जनरल सॉल्यूशन निकालना है। निकालो जल्दी। देखो सॉल्यूशन क्या है तुम्हारे पास, dy by dx equals to 1 plus y square by 1 plus x square, और dy by यहां से ले लो 1 plus y square dx by 1 plus x square, integrate कर दो दोनों साइड, ठीक है। तो 1 by 1 plus y square क्या होता है, tan inverse y, तो ये हो गया तुम्हारा tan inverse y, और ये हो गया तुम्हारा tan inverse x और प्लस c, ऐसा है ना। तो इस तरह से कर सकते हो, यहाँ पे भी छोड़ सकते हो 2 नंबर का, या फिर इसको उठा के यहाँ लाके tan inverse x minus tan inverse y का फॉर्मूला भी लगा सकते हो ऐसे। तो यहाँ से ले लो tan inverse y minus tan inverse x equals to tan inverse y minus tan inverse x equals to c, ठीक है। तो फॉर्मूला लगा लूंगा, यहाँ पर भी छोड़ देना, अगर नहीं होगा यहाँ छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हो जाएगा tan inverse y minus x by 1 plus x y बराबर c। तो यहाँ से हो गया हमारा y minus x by 1 plus x y equals to tan c। Tan c अपने आप में कांस्टेंट है, आप k भी लिख सकते हो इसको। तो यहाँ से हो गया तुम्हारा y minus x बराबर, इसको लिखते हैं k, और ये 1 प्लस एक्स वाई, ये हमारा आंसर है। नोट करो, ये 104 है। Y is missing, कहाँ y miss है भाई, कहाँ, यहाँ y miss है, नहीं है तो है। चलो ठीक है, जहां मिस है तुम लोग कर लेना अपना, देख लेना, है ना, जहां y miss है वहां तुम लोग देख लेना, देख लेना, कर लेना।
चलो आगे बढ़ते हैं, इसको सॉल्व करना है, ठीक है। Solve dy by dx equals to x minus y। तो यहां से देखो क्या आ रहा है तुम्हारा solution, dy by dx equals to x minus y। तो यहां से हो गया dy by dx, dy by dx और plus y equals to x, plus y equals to x, ठीक है। तो अभी यहां से क्या आ रहा है तुम्हारा, ध्यान दो, dy by dx plus y equals to x। तो यहां पर p जो है हमारा वो 1 है और q जो हमारा है, और q जो हमारा है वो x है। तो i क्या हो जाएगा, if integrating factor जो हो जाएगा वो हो जाएगा e to the power p dx। तो क्या आ गया तुम्हारा e to the power p dx। तो सिर्फ इंटीग्रेशन p तो क्या है हमारा, p हमारा क्या है 1 है, तो dx आ गया e to the power, और e to the power x हो गया, e to the power x हो गया। तो solution of differential equation, solution of differential equation is, differential equation का जो सॉल्यूशन है वो क्या है, ध्यान दो। Solution of differential equation is क्या होता है, y into I F, ये याद होना चाहिए, q into I F और साथ में dx, ठीक है, साथ में dx। तो देखो क्या हो गया यहां से, तो this implies y into I F कितना है हमारा e to the power x, और q कितना है हमारे पास, qx है, qx है ना, x, और I F e to the power x dx, ठीक है। तो ये अब इंटीग्रेट करना है, तो यहां से क्या हो गया, y e to the power x, इसको ले लो फर्स्ट, इसको ले लो सेकेंड, x को छोड़ रहे हैं, ठीक है, x को छोड़ रहे हैं, e to the power x का इंटीग्रेशन करो d by d x, d by d x, और माइनस डिफ्रेंसिएशन कर रहे हैं हम लोग x का, है ना, और इंटीग्रेशन कर रहे हैं e to the power x dx, और इस पूरे का इंटीग्रेशन। तो अभी यहां से क्या आ गया तुम्हारा, y e to the power x equal to x e to the power x minus, ये तो 1 हो गया, और e to the power x का integration e to the power x dx। तो फाइनली जो है हमारा आ रहा है y e to the power x equal to x e to the power x minus e to the power x plus c। अब e to the power x से तुम डिवाइड कर दो तो y equal to x minus 1 plus c by e to the power x को e to the power minus x लिख देते हैं। ये हमारा आंसर है, y equal to x minus 1 plus c e to the power minus x। कर लो इसको जल्दी, चलो आगे बढ़ते हैं, 120 तक जाना है अपने को, है ना। ये वाला भी लॉन्ग क्वेश्चन है, है ना, इसको भी लॉन्ग में हम जो बना चुके हैं, ठीक है। कैसे क्या करना था, ये हमारा P है, ये हमारा P है, P क्या आ गया तुम्हारा x by 1 minus x square, तो इसका IF निकाल लेना। और ये हमारा Q है 1 बाई 1 माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है, तो इसका IF निकाल लेना और फिर वही सोल्यूशन लिख देना, IF equal to e to the power p integration p dx। तो ऐसा कर लेना e to the power p dx, तो क्या है तुम्हारा x by 1 minus x square dx, तो इसको t मानोगे ऊपर वाला dt आ जाएगा, 1/2 यहाँ और 2 यहाँ, तो e to the power 1/2 नीचे t ऊपर dt, तो log t, तो log 1 minus x square, ठीक है। और यहाँ से आ जाएगा e to the power log, ये 1/2 इधर पावर आ जाएगा तो रूट आ जाएगा, तो ये आ गया तुम्हारा root under 1 minus x square. ये तुम्हारा IF आ गया, ये IF निकाल दिया। अब इसका सोल्यूशन हम बना चुके हैं लॉन्ग में, ये गलती से इसमें लिखा गया है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, इसको आप सॉल्व कर लेना, ये लॉन्ग में बता चुके हैं हम। चलो अब हमारा ये खत्म हो गया डिफरेंशियल इक्वेशन। डिफरेंशियल इक्वेशन में शॉर्ट में ज्यादा हर एक बार लॉन्ग कंफर्म आता है डिफरेंशियल इक्वेशन से, तो लॉन्ग तुम्हारा आएगा ही आएगा। शॉर्ट हम लोगों का जो इंपॉर्टेंट था वो बता दिए। अब चलो वेक्टर पर चलते हैं, vector algebra 107, question number 107, question number 107 बनाओ। P में माइनस, हाँ P में माइनस लगेगा, हाँ P में माइनस लगेगा, ये माइनस, ठीक है, तो माइनस ले लेना तुम, आप यहाँ पे भी माइनस ले लेना, P में यहाँ पर माइनस है तो आप यहाँ माइनस ले लो, यहाँ माइनस ले लो, ठीक है, तो माइनस आ जाएगा तुम्हारा, तो ये पावर 1/2 माइनस 1/2 आ जाएगा, ठीक है, माइनस 1/2 आ जाएगा। लॉग 1 माइनस एक्स स्क्वायर का पावर माइनस 1/2, तो 1 बाई आ जाएगा तुम्हारा, कर लेना। तो ये एक्चुअली में 1 बाई ऐसा आ जाएगा, 1 बाई रूट, ये आ गया 1 by root under 1 minus x square, ये आ जाएगा तुम्हारा IF। चलो ठीक है, कर लेना उसको। इसको बनाओ, prove that vector this are mutually perpendicular, ये एक दूसरे पर परपेंडिकुलर है, प्रूफ करना ये एक दूसरे पर क्या परपेंडिकुलर है। तो हम लोग को क्या करना होता है, परपेंडिकुलर वेक्टर दिखाने के लिए क्या करना होता है, ए डॉट बी दिखा दो, अगर वो जीरो हो गया तो दोनों वेक्टर एक दूसरे पर क्या है तुम्हारा परपेंडिकुलर है। तो चलो सॉल्व करते हैं इसको, देखो ध्यान से क्या है तुम्हारा वेक्टर ए जो हमारा है i minus 2j plus 5k, और वेक्टर बी जो हमारा है वो क्या है माइनस 2i plus 4j plus 2k, ऐसा है वेक्टर, ठीक है। ए और बी वेक्टर आ गया हमारा, है ना, ए और बी वेक्टर आ गया। तो अब हम लोग क्या करते हैं, 9 ए डॉट बी कर लेते हैं, 9 ए डॉट बी कर लेते हैं। तो ए डॉट बी क्या करते हैं, इस दोनों का डॉट प्रोडक्ट निकालते हैं, इस दोनों का डॉट प्रोडक्ट। तो क्या आ जाएगा हमारा i minus 2j plus 5k और dot minus 2i plus 4j plus 2k, ठीक है, ऐसा आ गया। तो इसका जो डॉट प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है, आई को आई से, तो आई यहाँ तो 1 हो जाएगा, 1 इंटू -2 तो -2 माइनस प्लस माइनस 4 2 जा 8 और प्लस 5 2 जा 10, तो यहां से कितना आया -10 प्लस 10 बराबर हो गया 0। तो चूंकि a dot b equal to हो गया 0, तो this implies vector A is perpendicular to vector B, vector A जो है वेक्टर बी के परपेंडिकुलर है, और ये हमारा प्रूफ हो गया, वेक्टर बी ए जो है वेक्टर बी के परपेंडिकुलर है, यही प्रूफ करना था, ठीक है। चलो बहुत अच्छा, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये अपने को क्या कहता है, वेक्टर ए दिया हुआ है, वेक्टर बी दिया हुआ है, ए क्रॉस बी निकालना है। ए दिया हुआ है, बी दिया हुआ है, क्या करना है, ए क्रॉस बी निकालना है, ठीक है। तो अब समझो, तो सॉल्यूशन तुम्हारे पास क्या है, ए क्रॉस बी। तो ए क्रॉस बी कैसे निकालते हैं हम लोग, ठीक है, उसका हम लोग डिटर्मिनेंट निकाल देते हैं ना, आई जे के ले लो ऊपर, आई जे के, और इसका आई का कोएफिशिएंट 2 -3 -5, और जे का कोएफिशिएंट क्या है, तो यहाँ इसका आई का कोएफिशिएंट -7 प्लस 6 और 8, ऐसा है, ठीक है। अब इसको तोड़ दो सिंबल पर, ये आई तो प्लस होता है और ये अपना रो अपना कॉलम खत्म करेगा, तो ऐसा कर लेते हैं -3 -5 6 8, है ना। फिर ये जे माइनस के साथ आ जाएगा और ये अपना रो अपना कॉलम खत्म हो जाएगा, तो क्या बचेगा 2 -5 -7 और 8, ऐसा आ गया। और फिर ये वाला देखो तो क्या हो जाएगा, के हो जाएगा, तो प्लस के, है ना, ये अपना रो और अपना कॉलम खत्म करेगा, क्या बचेगा 2, यहाँ क्या -3 -7 6। चलो बनाओ इसको जल्दी से अब। तो यहां से कितना आ रहा है, 8 3 24 और माइनस माइनस प्लस 30, ये हो गया हमारा आई में, और माइनस 8 दूनी 16, अब माइनस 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 प्लस 35, ये हो गया हमारा जे में, और 6 दूनी 12 और माइनस 7 3 21, ये हो गया हमारा के में। तो इस तरह से हमारा क्या आ गया, देखो 30 में 24 घटा दो तो कितना आ रहा है 6 आई माइनस 16 में 35 घटाओ कितना बचेगा 19, तो माइनस माइनस प्लस 19 j और प्लस प्लस माइनस यहाँ माइनस 12 में 21 घटा दो तो क्या बचेगा 9 माइनस 9 के। ये हमारा आंसर है 6 i 19 j minus 9 k, 6 i 19 j। बहुत अच्छा बात है, बहुत अच्छा बात है विकास कुमार, ठीक है, बहुत अच्छा बात है। आगे बढ़ते हैं, ये हमारा 8, जल्दी से स्क्रीनशॉट लो। 9 नंबर, यहां क्या करना है, find the value of p, p का वैल्यू निकालना है इसका जब क्रॉस प्रोडक्ट 0 है, क्रॉस प्रोडक्ट क्या है तुम्हारा 0 है, तो p का वैल्यू निकालना है। तो चलो देखो सॉल्यूशन क्या है तुम्हारे पास, 2i plus 6j plus 27k और cross i plus 3j plus pk बराबर इधर 0 वेक्टर होगा, है ना, क्योंकि दो वेक्टर का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वेक्टर होता है तो वेक्टर होगा। तो अब यहां से क्या आ गया, i j k 2 3 27 1 3 p, और ये किसके बराबर है, 0 वेक्टर के बराबर है। तो चलो इसको जल्दी से तोड़ लेते हैं अब फटाक से। आई, अब ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, जल्दी से कर रहे हैं हम ना, तुम लोग फिर अपना डिटेल में करना है। ये रो खत्म, ये कॉलम, 3p minus 27 तिया 81 माइनस जे, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, 2p minus 27, 2p minus 27 plus k plus k, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, 3 दूनी 6 माइनस 3, 6 माइनस 3 बराबर 0 वेक्टर। जीरो वेक्टर का मतलब, जीरो वेक्टर का मतलब आई का, जे का, सबका कोएफिशिएंट 0 है, equal to 0 i 0 j 0 k, ठीक है। तो ऐसा ये जीरो वेक्टर है, कहीं कुछ गड़बड़ नहीं हुआ है। 1 3 p 2 6 27, ठीक है। आई वाले का 3p minus 21 सही है, 27, कुछ गड़बड़ लग रहा है हमको। अच्छा ये 6 है, ये 6 है, ये 6 है भाई, छूट गया तो मेरा 6 है, तो क्या आ जाएगा 6p है यहाँ पे, ये 6p है, क्योंकि यहाँ पर 0 होना चाहिए था, मेरा 0 नहीं आया था, तो इसी वजह से डाउट हो गया कि कहीं कुछ गलती लिखे। ये 6 है, तो अभी फिर यहाँ से ये आ गया जे, ये खत्म, ये खत्म, p, ये सही है, और यहाँ 6 माइनस 6 आ जाएगा, 6 माइनस 6, तो सही बात है। तो ये क्या आ रहा है तुम्हारा, अब देखो ये तो 0 के तो 0 के बराबर हो गया, अब ये वाला चीज इसके बराबर होगा 0 के बराबर, या ये वाला चीज 0 के बराबर होगा। तो हम लोग क्या करते हैं, 6p minus 81 equal to 0 और 2p minus 27 equal to 0, दोनों से एक ही आंसर आना चाहिए। तो p का वैल्यू 81/6 और यहाँ p का वैल्यू 27/6, 2, तो यहां से क्या कटा दो, 27 तिया 81 और 3 दूनी 6, तो 27/2। तो फाइनली जो हमारा p का वैल्यू आ रहा है वो आ रहा है 27/2, ये रहा आंसर, ठीक है, 27/2 p का वैल्यू, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ये था तुम्हारा 109 नंबर क्वेश्चन। आगे बढ़ो 110। देखो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, 7 बार पूछा है अभी तक में, पिछले 10 सालों में 7 बार, ठीक है। कभी ऐसे पूछता है, कभी ऐसे पूछता है, कभी इसको पलट के यहां लेके आके ऐसे पूछता है, ए क्रॉस बी का square plus A dot B equals to magnitude A magnitude B। कभी कभी ये वाला पूछा, कभी ये वाला पूछा, इससे मन नहीं भरा तो ये वाला पूछा, है ना। एक ही सवाल है तीनों, और अभी तक में ना 10 साल में 7 बार पूछा है, तो सोच लो इतना इंपॉर्टेंट है ये, 10 साल में 7 बार पूछा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलो तो इसको बनाते हैं। देखो बना तुम लोग से क्या सॉल्यूशन, देखो इसको प्रूफ करना है, दोनों एक ही चीज है। अच्छा देखो कैसे है, इसको देख लो, इसको अगर हम लोग डिटर्मिनेंट करेंगे तो इसको इसके साथ हो जाएगा, तो A dot A into B dot B minus A dot B दो बार, A dot B दो बार, हम एक ही सम बना रहे हैं, इसको देखने तोड़ने के लिए डिटर्मिनेंट था, तो यहां से मैग्नीट्यूड ए का स्क्वायर आ गया, मैग्नीट्यूड बी का स्क्वायर आ गया, और मैग्नीट्यूड ए डॉट बी का स्क्वायर आ गया। तो ये वाली चीज वापस से यही आ गई है ना, मतलब यही चीज आ गई वापस से, ठीक है। तो ये भी देख लेना, तो हम एक बनाते हैं, तुम लोग दोनों फिर इसको इस तरह से भी आएगा तो घबराना मत, वो डिटर्मिनेंट में उसको तोड़ के पहले बदल लेना, आ जाएगा, ठीक है। या फिर हम लोग आगे लिख लेंगे। देखो यहाँ पर सोल्यूशन क्या है तुम्हारे पास, A cross B, A cross B, तो हम लोग सबसे पहले ए क्रॉस बी का मैग्नीट्यूड ए क्रॉस बी निकाल लेते हैं, फिर उसका स्क्वायर करेंगे, ठीक है। तो ए क्रॉस बी क्या होता है, ए डॉट बी और sine theta, magnitude A magnitude B sine theta, ठीक है। और साथ में होता है एन कैप, एन कैप, दोनों साइड स्क्वायर कर दो, दोनों साइड क्या करो स्क्वायर कर दो, तो ए क्रॉस बी का स्क्वायर बराबर मैग्नीट्यूड ए का स्क्वायर मैग्नीट्यूड बी का स्क्वायर और साइन स्क्वायर थीटा। और देखो एन कैप का स्क्वायर तो 1 हो जाएगा, एन कैप का स्क्वायर 1 हो जाएगा, तो उसको छोड़ दो, एन कैप का स्क्वायर क्या हो गया 1, तो 1 से छोड़ देते हैं। इसको ले लो नंबर 1, और देखो एंड ए डॉट बी क्या होता है हमारा, मैग्नीट्यूड ए मैग्नीट्यूड बी और कॉस थीटा, इसका भी स्क्वायर कर दो तो ए डॉट बी का स्क्वायर जो हो जाएगा मैग्नीट्यूड ए का स्क्वायर मैग्नीट्यूड बी का स्क्वायर और ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा। ये हो गया नंबर 2। अब इक्वेशन 1 और 2 को जोड़ दो, equation 1 plus equation 2 we get, तो हम लोगों को क्या मिलेगा देख लो, दोनों को जोड़ो, इस दोनों को जोड़ो तो ए क्रॉस बी और प्लस ए डॉट बी का स्क्वायर इक्वल्स टू, दोनों को जोड़ रहे हैं इसको और इसको, तो यहां से ऊपर वाले से magnitude A square magnitude B square into magnitude B square और साइन स्क्वायर थीटा, और प्लस नीचे वाले से magnitude A square magnitude B square और कॉस स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा, ऐसा आ रहा है, ठीक है। और इधर मिटाते हैं हम इस तरह से। चलो देखो अभी तो क्या आ रहा है तुम्हारा, तो इधर तो ठीक है तुम्हारा magnitude A cross magnitude B का whole square plus magnitude A dot magnitude B का होल स्क्वायर बराबर, दोनों से क्या करो मैग्नीट्यूड ए का स्क्वायर मैग्नीट्यूड ए का स्क्वायर इंटू मैग्नीट्यूड बी का स्क्वायर कॉमन निकाल लो, तो क्या बच रहा है हमारे पास अब इधर इंटू यहां बचा हमारे पास अब sine square theta plus cos square theta, और ये कितना होता है 1 होता है, ये कितना होता है 1 होता है, तो ये तो 1 हो गया। तो अब हमारे पास यहाँ पर magnitude A cross magnitude B का होल स्क्वायर बराबर, ये तो 1 हो गया, तो इधर क्या बचा मैग्नीट्यूड ए का स्क्वायर मैग्नीट्यूड बी का स्क्वायर, और इसको उठा के इधर ले आओ। अच्छा प्लस वाला बोलता तो यहीं पे हो गया था हमारा आंसर, और अगर बोला उधर माइनस तो इसको उठा और इधर लेके आ जाओ, तो यहां से ये हो गया, और इधर माइनस माइनस मैग्नीट्यूड यहाँ पे नीचे लिख देते हैं minus magnitude A dot B का होल स्क्वायर, और ये हमारा प्रूफ हो गया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको बना लो अच्छे से, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको अच्छे से बना लो। चलो अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, 110 हो गया, आगे बढ़ते हैं 111। क्या कह रहा है कि ए और बी दो वेक्टर है, प्रूफ करना है कि ये दोनों परपेंडिकुलर है। फिर से वही ए डॉट बी निकाल लो, अगर 1 हो रहा है 0 हो रहा है तो उसको परपेंडिकुलर बोल देंगे। तो सॉल्यूशन क्या है हमारे पास, ए वेक्टर दिया हुआ है 2 3 -5, ठीक है, और बी वेक्टर क्या दिया हुआ है 2 2 2, तो ए डॉट बी क्या हो जाएगा, ए डॉट बी हो जाएगा 2 इंटू 2 3 into 2 plus minus 5 into 2, तो ये आ गया तुम्हारा 4 प्लस 6 माइनस 10 0, तो ए डॉट बी बराबर हो गया 0, तो this implies A is perpendicular to B, proof, ये प्रूफ हो गया। ठीक है, बहुत आसान है, वेक्टर के क्वेश्चंस बहुत आसान होते हैं, वेक्टर का क्वेश्चन बहुत आसान आते हैं। ये तो पता है कि ये जो है ना स्क्रीनशॉट होता है, स्क्रीनशॉट लेके कितना स्क्रीनशॉट को पीडीएफ बनाने में बहुत टाइम लग जाएगा ना, इतना पेज का, हर एक पेज का स्क्रीनशॉट लो, फिर उसको एक जगह जमा करो, पीडीएफ बनाओ, बड़ी झंझट की काम है। ऐसे भी डायरेक्ट पीडीएफ बनता है, है ना, कल हम पता किए थे पीडीएफ बनता है, तो कोई बात नहीं, अभी इधर कर लो, फिर हम आगे से कर लेंगे। अभी हम इस पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, अभी तुम लोग का बस क्वेश्चन टाइप पर ध्यान देते हैं और पढ़ाने पर ध्यान देते हैं बस। ठीक है, वो कर लेंगे, हम कर लेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं। <laughs> दुनिया गोल है। <laughs> क्या यार तुम लोग मस्ती करने में लगे हुए हो, पढ़ लो, 2 दिन का बात है ना, बस मस्ती करने में लगे हुए हो। मम्मी की रोटी गोल गोल, पापा का पैसा गोल गोल, है ना, दूसरा जवाब देता है तो आपका नंबर भी गोल गोल, 11th भी गोल गोल, 12th भी गोल गोल, वाह। चलो अच्छा है, तो दुनिया भी गोल गोल ही है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। लड़कों आप लोग ज्यादा ध्यान दो पढ़ने पे, है ना। लड़की लोग का तो क्या होता है ना कि वो लोग का ज्यादा टेंशन नहीं होता है, उसके पापा पैसा जमा करके रखते हैं, है ना, आराम से जिसको जो पढ़ के अपना बन सकती है बहुत अच्छा है, जो पढ़ के नहीं बन सकती है वो पापा कहीं ना कहीं उसको जो है ना उसका जो है ना सेट कर देते हैं ना, उसके लिए हैं। लड़का तुम लोग को ज्यादा दिक्कत है, तो लड़कों तुम लोग ज्यादा ध्यान दो पढ़ने पे, लड़कियों को छोड़ दो। वो लोग जो सिंसियर होती है वो खुद से पढ़ लेती है, उसको पढ़ने के लिए बोलना नहीं पड़ता है, हाँ ठीक है। और जिसको बोलना पड़ता है वो कभी नहीं पढ़ सकती है, जिसको बोलना पड़ता है वो कभी पढ़ नहीं सकती, उसको छोड़ दो, ठीक है। तो आप अपने पर ध्यान दो पढ़ने पर, आपका पढ़ना ज्यादा जरूरी है, ठीक है। ऑब्वियसली लड़की का पढ़ना लड़कों से पढ़ना ज्यादा जरूरी है, लेकिन लड़की को इस बात को समझना चाहिए, लेकिन वो लोग समझती ही नहीं है। तो फिर आगे चलते हैं। Sine of angle between two vectors, कहता है इस दोनों का वेक्टर का साइन निकालना है। तो हमारा दो वेक्टर मान लेते हैं, लेट वेक्टर ए जो है वो है 3i plus j plus 2k, vector B जो है वो है तुम्हारा 2i minus 2j plus 4k, सही है। देखो यहाँ पे 4 के, ऐसा है। तो यहां से क्या आ गया तुम्हारा, हम लोग क्या करते हैं, मैग्नीट्यूड ए निकाल लेते हैं, ए डॉट बी पहले निकाल लेते हैं, ए डॉट बी निकाल लेते हैं। तो 3 2 जा 6 माइनस 2 प्लस 8, ठीक है, 3 2 जा 6 माइनस 2 प्लस 8, 8 6 14 में 2 गया 12 बचा। और मैग्नीट्यूड ए निकाल लो, मैग्नीट्यूड ए रूट के अंदर में आ जाएगा 3 का स्क्वायर 1 का स्क्वायर 2 का स्क्वायर, तो 9 10 4 14। मैग्नीट्यूड बी निकाल लो, मैग्नीट्यूड बी आ जाएगा तुम्हारा 2 का स्क्वायर प्लस माइनस 2 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर, तो यहाँ पर 4 चौके 16, 4 20, 4 24, ये है तुम्हारा 24, ठीक है। अब कॉस थीटा निकाल लो, उसके बाद कॉस के हेल्प से साइन निकाल लेंगे। तो A dot B by magnitude A magnitude B, ये कॉस थीटा है। अब इसके हेल्प से हम लोग फिर क्या करेंगे, साइन निकाल लेंगे। तो क्या आ गया तुम्हारा cos theta equal to A dot B कितना है 12 बाय रूट 14 बाय रूट 24। अब साइन थीटा इक्वल टू क्या होता है, root under 1 minus cos square theta, ठीक है। तो क्या आ जाएगा root under 1 minus cos square, इसका स्क्वायर करेंगे 12 का स्क्वायर हो गया 144 और नीचे 14 का 14 आ गया और 24 आ गया है ना, 14 का स्क्वायर 14 गुना 24 ऐसा आ रहा है, 14 गुना 24 ये स्क्वायर, रूट अंडर मैग्नीट्यूड हो गया, ठीक है, cos theta sine cos square theta, सही है, चलो कोई बात नहीं है। तो यहां पर आ गया रूट अंडर 14 गुना 24, तो कितना आएगा 14 चौके 56 के 6 हाथरा 5, 14 दूनी 28, 28 5 33, अब माइनस 114 घटा लो तो 136 में बचा 2, यहाँ भी बचा 2, 2 2 2 2 2 2, बिल्कुल 14 चौके 56 के 6 हाथरा 5, 14 दूनी 28 और 5, सही किया, कहीं कुछ गड़बड़ नहीं ना किए, 16 4 20 4 24, 9 10 4 14, 14 बाई 24, कॉस थीटा इतना है हमारे पास, तो sine square sine theta root under 1 minus cos square theta आ जाएगा, तो 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा 12 का 100, यहाँ नीचे 14 और 24, सही है, और नीचे क्या है तुम्हारा 14 गुना 24, देख लो कितना आ जाएगा, ये 2 से 1 1 1, 2 से 7, 3 से 8 तिया 24, 3 से 3 से चला जाएगा 37, 37 कितना आ जाएगा 37, 37, तो कितना आ रहा था रूट 37 बाई 56, ये आ रहा है तुम्हारा साइन थीटा। चेक कर लेना एक बार, यही है क्या है 144, ओह 114 लिख दिए, 144 होगा, 2, सही बात है, इसको मिटाओ, तो यहां से देखो रूट अंडर 144, 2 बचा, यहां पर कितना बच जाएगा 13, 13 में 9 बच गया, और यहाँ 192, और यहाँ पर 14 गुना 24, ठीक है। तो 7 दूनी 14, 7 से कटेगा, 7 दूनी 14 नहीं, 7 से नहीं कटेगा, यहाँ पे 2 से काट दो तो 7 आ रहा है, यहाँ पर 2 से काटो 9 दूनी 18 और 6 दूनी 12, 96, 24 चौके 96, 4 बार में, तो 4/√7। तो कितना आ रहा है यहाँ तुम्हारा साइन थीटा इक्वल्स टू 4 का आ जाएगा 2/√7, ये है तुम्हारा 2/√7। चलो ठीक है, देख लो 144 सही है, 136, 336 माइनस 144, ठीक है, 192 आ रहा है, यही रही होगा आंसर, ठीक है। Sine theta equals to 2/√7। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये था तुम्हारा 112, 8 क्वेश्चन और है, चलो आगे बढ़ते हैं। ये find the area of the triangle, area निकालना है ये ट्रायंगल का, तो थोड़ा समझो, ये ट्रायंगल है हमारा, ए दिया है तुम्हारा 1 1 1, बी दिया है तुम्हारा हमारा 1 2 3, सी दिया है तुम्हारा 3 2 1। हमको एरिया निकालना है तो कोई दो वेक्टर, एक वेक्टर ये निकाल लो, एक वेक्टर ये निकाल लो, ये बीच का एंगल हो गया, तो एरिया, तो हम ना दो वेक्टर निकाल लो, उसका क्रॉस प्रोडक्ट 1/2 इंटू क्रॉस प्रोडक्ट कर दो, आ जाएगा सॉल्यूशन। हमारे पास A B B A vector निकालना है, क्या निकालना है, बी ए वेक्टर निकालना है। तो बी ए वेक्टर जो है तो तुम ए बी सी लिख लेना, एक गिवन जो दिया हुआ है ए बी सी, तो बी ए वेक्टर निकालना है, तो 1 - 1 i plus 2 - 1 j, B A ना, बी ए तो ए माइनस बी हो जाएगा, पहले ए वाले में घटाना इसमें इसको, तो 1 - 1 आई और प्लस 1 - 2 जे और प्लस 1 - 3 के, ऐसा आ गया। तो ये आ रहा है 0 i plus -1 j -1 j minus 2 k, ये ऐसा आ रहा है, ठीक है। और यहां से BC निकाल लो, ये C है तुम्हारा, तो BC निकाल लो, BC निकाल लो यहां से। तो BC क्या हो गया, 1 minus 3i plus 2 minus 2j और प्लस 3 माइनस 1k, ऐसा आ गया। तो क्या आ रहा है, -2i plus 0j और प्लस 2k, ऐसा आ गया। तो area of triangle equal to area of triangle ABC equal to क्या हो जाएगा, 1/2 और BA cross magnitude लेना है, BA cross BC, BA cross BC का मैग्नीट्यूड लेना है, ठीक है। तो अब इसका करके हम लोग निकाल लेंगे इसका। तो देखो क्या आ रहा है तुम्हारा 1/2 और BA, BA क्या है हमारे पास, BA ये वाला है, तो I J K, तो BA का 0 -1 -2, 0 -1 -2, और यहां पर क्या है तुम्हारा -2 0 2, -2 0 2। चलो अब इसका हम लोग क्या करेंगे, डिटर्मिनेंट निकालेंगे और फिर उसका क्या करेंगे, मॉडुलस कर देंगे। लिख लो इसका जल्दी से, जल्दी से लिख लो, -2i 0 j 2k -2, बिल्कुल सही है, करते चलो, ठीक है। CA करते तो आसान होता है, 2 1 0 आता, कोई फर्क नहीं है, यहां से कर सकते हो। तो चलो हम लोग एक पेज इसमें डालते हैं और आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देख लो। तो this implies area of triangle क्या हो जाएगा, 1/2। और अब देखो इसका मैग्नीट्यूड निकालेंगे हम लोग बाद में, क्या है यहाँ पर हमारा, देखो i -2 -0 -2 -0, तो -2i हो गया, -2i आ गया, -2i आ गया, ठीक है। फिर देखो अगला माइनस जे, ये रो खत्म, ये कॉलम खत्म, यहाँ से 0 और -4, तो यहाँ minus minus plus minus, -4 और माइनस आई, तो -4 माइनस आई, तो 4i आ रहा है, तो प्लस 4i आ रहा है, और प्लस देखो यहाँ से ये खत्म, ये खत्म, 0 और -2, तो -2k आ रहा है, तो -2k आ रहा है, -2k, ठीक है। तो ये आ जाएगा 1/2 और रूट अंडर -2 का स्क्वायर, 4 का स्क्वायर और -2 का स्क्वायर, तो ये आ रहा है 1/2 और 4 16 और 4 24, 1/2 रूट 24, ये हमारा आंसर है, 1/2 रूट 24। उसको बना लेना अच्छे से।
ठीक है, 30 आ रहा है तुम्हारा, 30 कैसे आएगा भाई, फिर से चेक कर लेना है। आई क्या आ जाएगा, -2, आई के साथ आ गया हमारा -2 0, तो -2 आई हो गया, माइनस जे माइनस जे, ये खत्म ये खत्म, 0 minus minus plus plus minus minus 4, तो प्लस 4 जे हो गया, और प्लस के, यहां से ये खत्म, ये 0 माइनस 2 के, तो माइनस 2 के आ गया, सही है। ये क्या आ रहा है, है ना, तो यहां से हमारा कितना आ गया, तो यहां से कितना आ गया, माइनस 2 के आ गया। अब इसका कर लिए, 2 का 4 16 4, ठीक है, 1/2 रूट 24 है, 1/2 रूट 24 है। बीसी का पोजीशन वेक्टर चेक कीजिए, बीसी का पोजीशन वेक्टर में क्या है तो बी, अच्छा अच्छा अच्छा, बीसी का पोजीशन वेक्टर, ओ यहां गड़बड़ कर दिए हैं। बीसी 3 माइनस 1 होगा, 3 माइनस 1 2 माइनस 2 0 और 1 माइनस 3 माइनस 2, ये सही है। 1 माइनस 3 होगा ना, 1 माइनस 3 1 माइनस 3, तो यहां से हो गया 2i और 0 और माइनस 2 के, माइनस 2 के, सही है। Thank you भाई, यहाँ हम मिस्टेक किए थे। चलो देखो यहाँ से अब यहाँ पर आ गया 2 0 और यहाँ माइनस 2। अब इसको हम लोग कर लेते हैं इधर, तो क्या आ जाएगा तुम्हारा, यहीं पे बना देते हैं, 1/2 आ रहा है और इसका आई का, आई के साथ ये खत्म ये खत्म, 2i, तो 2i हो गया। अब ये खत्म ये खत्म, यहां से 0 माइनस 4 माइनस है तुम्हारे पास, ये खत्म ये खत्म, 0 और माइनस माइनस प्लस 4 माइनस, तो 4j आ गया और प्लस के में ये खत्म ये खत्म, 0, फिर भी तो वही आएगा भाई, 0 प्लस 2k, तो 2k आ रहा है, फिर भी तो वही आ जाएगा। 1/2, इसका रूट करेंगे, 2 का स्क्वायर 4 16 4, तो क्या आ गया तुम्हारा 1/2 और रूट 24, ठीक है। तो इसका 1/2 आ गया, रूट 24 का क्या कर लो, 2 दूनी 4 होता है ना, 2 रूट 6, तो ये 2 2 कट के रूट 6 आंसर आ रहा है हमारा, ठीक है। आंसर वही है, यहां से भी रूट 6 आ रहा था, तो वो वहां गलती था, वो ठीक हो गया, वो गलती था ठीक हो गया, रूट 6 आ रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं, ये हो गया तुम्हारा, ले लो स्क्रीनशॉट। आगे बढ़ते हैं, ये क्या करना है, find the value of this dot this cross this. तो ये तुम्हारा स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट है, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट है, √6 सही है, ठीक है। स्केलर प्रोडक्ट अब हम लोग करते हैं। अब थक गए यार एकदम, है ना, चलो खत्म कर देते हैं इसको, फिर शाम में जो है ना ऑब्जेक्टिव करेंगे। तो क्या है यहाँ पर देखो सॉल्यूशन, अब इसको जो है ना स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट कर लेना, 2 3 4 और 3 - 7 8 और क्या हो गया 5 - 4 12। बस इसका डिटर्मिनेंट निकाल लेना, अब आंसर आ जाएगा, ठीक है। स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट में याद रखना, डॉट वाला को पहला रो, बाद में इस दोनों को, इसको दूसरा रो, इसको तीसरा रो लो और फिर इसका डिटर्मिनेंट निकाल लो, निकल जाएगा, तुम लोग को डिटर्मिनेंट आता है, ठीक है। इसको बना लेना, इसको बना लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये क्या कह रहा है, a minus B, ये तो देखो क्या है तुम्हारे पास, a minus B कह रहा है कि अपने को निकालना है two vector such that this, this and this, find a minus b अपने को निकालना है। क्या निकालना है, a minus b निकालना है। तो हम लोग क्या करते हैं, a minus B का स्क्वायर कर लेते हैं। तो वो क्या हो जाता है, a minus B का स्क्वायर, a magnitude a का स्क्वायर प्लस मैग्नीट्यूड b। अच्छा दो बार मल्टीप्लाई कर सकते हो यहाँ पर हम लोग, तो दो बार मल्टीप्लाई a minus B और a minus B कर लो, ठीक है। अभी a से a, a dot a, a dot a minus a dot b minus b dot a और प्लस b dot b, ऐसा आ गया है ना। तो a dot a, ये तो तुम्हारा a dot b और b dot a यहां पर हो गया हमारा a dot a b dot, तो यहां से हो गया मैग्नीट्यूड a का स्क्वायर और माइनस, दोनों सेम ही होता है, a dot b और b dot a बराबर होता है, तो 2a dot b plus magnitude b का स्क्वायर, तो a का मैग्नीट्यूड a का स्क्वायर 2 का स्क्वायर आ गया, और 2a dot b कितना है तुम्हारा 4 है, प्लस b का कितना आ रहा है 3 आ रहा है, तो यहां से क्या आ गया 4 और माइनस ये 3 का स्क्वायर है, 4 माइनस 8 प्लस 9, तो कितना आ रहा है 4 अब प्लस 1, तो यहां से 5 आ गया, ये क्या आया 5, तो a minus B का जो स्क्वायर है वो 5 आ रहा है, तो यहां से देखो a minus B जो आ जाएगा वो क्या हो जाएगा √5 आ जाएगा। लिख लो, ये 115 है, √5, √5, ठीक है भाई, √5।
ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। इस दोनों के बीच का एंगल निकालना है, थीटा बिटवीन वेक्टर इतना, तो ए और बी दिया हुआ है, थीटा निकालना है तो कॉस थीटा निकाल लेते हैं। तो ए हमारे पास क्या है तुम्हारे पास, तो देखो सॉल्यूशन, ये वेक्टर ए क्या है हमारा i plus j minus k, और वेक्टर बी क्या है तुम्हारा i minus j plus k। ठीक है, तो ए डॉट बी क्या आ जाएगा, 1 गुना 1 1 माइनस 1 और माइनस 1, तो यहाँ से माइनस a1 आ गया। और मैग्नीट्यूड ए कितना आ रहा है तुम्हारा, रूट अंडर 1 का स्क्वायर 1, यहाँ पर भी 1 का स्क्वायर 1 और फिर यहाँ पर भी 1 का स्क्वायर 1, तो रूट 3 आ रहा है। और मैग्नीट्यूड बी कितना आ रहा है तुम्हारा, 1 का स्क्वायर 1 प्लस माइनस 1 का स्क्वायर भी 1 और फिर 1 का स्क्वायर भी 1, तो ये भी क्या आ रहा है तुम्हारा रूट 3 आ रहा है तुम्हारा। तो कॉस थीटा बराबर क्या होता है हमारे पास, A dot B by magnitude A magnitude B, ऐसा होता है। तो ए डॉट बी कितना है हमारे पास, -1 बाय रूट 3 रूट 3 इसका मैग्नीट्यूड, तो 1/3 आ गया कॉस थीटा बराबर। तो थीटा बराबर क्या आ रहा है तुम्हारा, कॉस इनवर्स 1/3, ये हमारा आंसर है। एक्यूट एंगल हमेशा लेते हैं, कुछ नहीं बोले तो एक्यूट एंगल इसीलिए मॉडुलस लिए तो 1/3 आ गया। ठीक है, कर लो इसको जल्दी से। ठीक है, -1/3 का मॉडुलस लिए तो 1/3 आ गया। ठीक है, हो गया बस खत्म, 4 सम और है, खत्म ही हो गया। मेरा खुद ही मन नहीं कर रहा है पढ़ाने का, लेकिन 4 सम है, इसके लिए क्या अलग से क्लास करना। कहता है find the value of x perpendicular, बोल रहा है ये वेक्टर और ये वेक्टर परपेंडिकुलर है, तो इसका डॉट प्रोडक्ट जीरो हो जाएगा। तो देखो सॉल्यूशन, हमारे पास वेक्टर ए जो है xi minus 3j plus 5k और वेक्टर बी जो हमारा है minus xi plus xj plus 2k, और बोल रहा है कि ए डॉट बी, ए परपेंडिकुलर है वेक्टर बी पर, तो जब ए परपेंडिकुलर है हमारा vector A perpendicular to vector B, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, A dot B equal to 0 हो जाएगा। तो डॉट कर दो, तो इस दोनों को गुना करो, x into minus x तो माइनस एक्स स्क्वायर, अब माइनस 3x minus 3x plus 10 बराबर 0। अब बस इसको सॉल्व करो, x का वैल्यू निकालो, 0 आया तो माइनस से पूरा मल्टीप्लाई कर देते हैं, पूरे में माइनस से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो क्या आ रहा है x square plus 3x minus 10 equal to 0। अब इसको फैक्टराइज कर लो, तो एक्स स्क्वायर 10 आ रहा है ना, तो plus 5x minus 2x minus 10 बराबर 0, सही है। तो अभी यहाँ से x common ले लो, तो x plus 5 चला, माइनस 2 कॉमन ले लो तो x plus 5 चला और इक्वल टू क्या आ गया, 0 आ गया। तो यहाँ से x minus 2 और x plus 5 आ रहा है, ये 0, तो x का वैल्यू या तो 2 या तो माइनस 5, ये रहा आंसर हमारा 17। करो जल्दी से 17, जल्दी से करो, 2 और माइनस 5 बिल्कुल सही है।
आगे बढ़ो, find the modulus and direction cosine of the vector 118, इसका मॉडुलस और डायरेक्शन कोसाइन निकालना है। तो मॉडुलस निकालना तो बहुत आसान है। सॉल्यूशन मान लेते हैं वेक्टर ए है, ये वेक्टर ए है 3i plus 4j minus 6k, और वेक्टर ए मॉडुलस निकालते हैं तो modulus 3i plus 4j minus 6k, इसका मॉडुलस क्या होता है, इसका मॉडुलस हो गया तुम्हारा रूट अंडर 3 का स्क्वायर और प्लस 4 का स्क्वायर और प्लस माइनस 6 का स्क्वायर, तो 3 का स्क्वायर आ गया 9, 4 का स्क्वायर हो गया 16 और 6 का स्क्वायर हो गया 36, है ना। 36 और 9 कितना आ गया 45, 36 9 45 और ये 61, रूट 61 आ गया, ठीक है, रूट 61 आ गया, रूट 61। और क्या बोल रहा है साथ में, direction cosine, direction cosine of A बराबर जो भी है 3 बाई रूट 61, दूसरा ले लो 4 बाई रूट 61 और तीसरा क्या है -6 बाई रूट 61, -6 बाई रूट 61। ये तुम्हारा डायरेक्शन कोसाइन हो गया। लिख लो, ये 118 है, 118 है, जल्दी करो। 51, 51 तो यहीं से हो जाएगा भाई, यही बढ़ा के बढ़ा के 52, तो इस 36 और 16 से ही 52 हो जाता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। 119 है ना, find the direction ratio and direction cosine of PQ। कहता है डायरेक्शन कोसाइन और डायरेक्शन रेशियो निकालना है। तो देखो तुम्हारे पास क्या है, P है हमारे पास -2 1 और 3, और Q हमारे पास है 1 -3 5। तो हमारा वेक्टर PQ क्या हो जाएगा, पोजीशन वेक्टर PQ का लिख लो Q, तो 1 माइनस माइनस प्लस 2j 2i और -3 माइनस 1j और प्लस 5 माइनस, यहां से 5 माइनस 3 और ये रहा k, ऐसा आ गया 5 माइनस 3 ये रहा k, है ना। PQ क्या होता है, इसमें इसको माइनस करना होता है, कर दिए। तो अब क्या आ रहा है तुम्हारा 3i minus 4j plus 2k, ऐसा आ गया। ये PQ vector हो गया। तो डायरेक्शन रेशियो क्या होता है, direction ratios of PQ, PQ का डायरेक्शन रेशियो जो I J K का कोएफिशिएंट होता है यही डायरेक्शन रेशियो होता है। 3 माइनस 4 और 2, ये डायरेक्शन रेशियो हो गया। और डायरेक्शन कोसाइन इसका मैग्नीट्यूड PQ निकाल लो, तो मैग्नीट्यूड PQ root under क्या हो जाएगा, 3 का स्क्वायर इसका स्क्वायर, फिर ये माइनस 4 का स्क्वायर प्लस 2 का स्क्वायर, तो कितना आ गया इस बार देखो, तो यहां आ गया तुम्हारा PQ का मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड PQ जो हमारे पास है वो है तुम्हारा 9 16 4, 16 4 20 9 29, रूट 29। तो direction cosine of PQ, PQ का डायरेक्शन कोसाइन क्या हो जाएगा, है ना, जो PQ का डायरेक्शन रेशियो है ये रेशियो इसका बाय मैग्नीट्यूड, मतलब 3 बाय रूट 29 -4 बाई √29 और साथ में 2 बाई √29, 2 बाई √29, ये रहा 2 बाई √29, ये हमारा डायरेक्शन कोसाइन हो गया, ठीक है, √29 सही है बच्चों, डायरेक्शन कोसाइन हो गया। चलो अब आखिरी क्वेश्चन आज का 120वां, क्या करना है, फाइंड the vector product. ये तो आता ही है वेक्टर प्रोडक्ट, डिटर्मिनेंट वाला चीज है ना, तुम लोग कर भी लोगे तो देख लो, हम लिख देते हैं तुम लोग फिर कर लेना। तो ए क्रॉस बी जो हमारा है वो क्या है तुम्हारा आई जे के है ना, ए कितना था तुम्हारा 2 -3 -5 7 6 और 8, इसको कर लेना आप डिटर्मिनेंट तुम लोग, ठीक है। तो ये तुम्हारा हो गया 120 क्वेश्चन, क्या हो गया तुम्हारा 120 क्वेश्चन आ गया, ठीक है, 120 क्वेश्चन आ गया, तो बहुत अच्छा है। तो ये हमारा जो था शॉर्ट क्वेश्चन खत्म हो गया अब हम लोगों का। आज रात से हम लोग ऑब्जेक्टिव करेंगे, शॉर्ट क्वेश्चन खत्म हो गया। आज रात से जो है ना इस 8 चैप्टर जो हम बोल रहे थे, इसी 8 चैप्टर पर आज रात से हम लोग ऑब्जेक्टिव करेंगे।